Hello everyone and welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, I am your JEE coach और capacitor के लेक्चर नंबर टू में हम वो छोटे-छोटे कंसेप्ट्स की बात करने वाले हैं जो कि कहीं पे भी अपीयर हो जाते हैं, जैसे कि energy stored, energy density and बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट्स जो कि हम इस lecture number two of capacitor में करने वाले हैं। बहुत बहुत you know like simple से सिंपल और अमेजिंग से अमेजिंग एडवांस के क्वेश्चंस में भी आ जाते हैं। तो you watching Unacademy JEE YouTube channel, make sure आप सब्सक्राइब्ड है, मेक श्योर आपने वो बेल आइकन दबा दिया है और साथ साथ अपनी quality education free of cost deliver करने की जो मुहिम है उसका अगर आप हिस्सा नहीं है तो हैश टैग jee लाइव डेली से यहाँ एक शेयर बटन है उसको जल्दी से शेयर कर दे, यहाँ पे है शायद, ठीक है। तो hashtag JEE live daily and at the rate Jayant Nagda मुझे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, टेलीग्राम पे टैग करना ना भूले, because वही बात है कि अगर हमको ऑनलाइन एजुकेशन में कनेक्टेड रहना है तो यही माध्यम है बच्चों, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इन सभी माध्यम पे मैं मौजूद हूँ, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। साथ साथ आपको टेलीग्राम पे भी Unacademy JEE का एक ग्रुप बना हुआ है, उसे फॉलो कर लेना चाहिए। साथ साथ आपको सारे लेक्चर्स कहाँ मिलते हैं, live daily dot M E slash JEE without spaces लिख के एंटर मारेंगे इस लिंक को, सारे नोट, सारे के सारे लेक्चर्स एक ही जगह पे आपको मिलते हैं। It is a very good thing अगर आपको JEE की और नीट की बहुत प्रॉपर तरीके से तैयारी करनी है और जो भी अपनी एक्स्ट्रा क्लासेस होती हैं, स्पेशल क्लासेस होती हैं, जो भी शेड्यूल है और जो भी notes की इन्फॉर्मेशन है वो आपको टेलीग्राम के चैनल पे और Unacademy JEE के इस, अ, कम्युनिटी पोस्ट में आपको मिलता है, ठीक है। तो टेलीग्राम पे Unacademy JEE सर्च करके उसे फॉलो अप कर ले, Unacademy dot com slash Jayant Nagda या अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पे you find my profile और उसको भी फॉलो कर लेने से आपको वो highest of the highest quality revisions. Physics में अगर आपको दिक्कत है बच्चों कि आपका कोई इलेवेंथ का टॉपिक टूटा हुआ है, आपको जल्दी से उसको रिवाइज करना है, तो इस तरह के बहुत सारे अपन ने क्वालिटी एजुकेशन के free, uh, you know special classes already करी हुई है। स्पेशल क्लासेस आप मेरी प्रोफाइल पे जाके देख सकते हो, Unacademy dot com slash Jayant Nagda पे जाके आपको इस तरह का एक लाइव क्लास एनवायरनमेंट मिलता है जहाँ पे लीडर बोर्ड के थ्रू, पोल्स के थ्रू हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं ढेर सारी। वो प्रैक्टिस जो है वो आपके एग्जाम में ही जिस तरह क्वेश्चन आते हैं टाइम लिमिट में, उस तरह की प्रैक्टिस है। It's very, है ना, it's going to improve you a lot, it's very important and at the same time infinite doubt clearing, infinite interaction with India's best is going to guarantee this kind of a result for you also, ठीक है बच्चों। तो Unacademy JEE पे जो बच्चे पढ़ते हैं फिर धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट के स्कोप से अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आते हैं, उन बच्चों के इस तरह के रिजल्ट्स आते रहे हैं, आगे भी आएंगे I am sure. तो यस बच्चों, आपको इंडिया के नंबर वन प्लेटफॉर्म पे सारे के सारे कोर्सेज, सारे के सारे एजुकेटर्स की एक्सेस अगर मिल जाए तो क्या आप बेहतरीन बन सकते हैं? बेशक, क्यों नहीं बच्चों। अगर आपको भी बेस्ट बनना है तो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स कौन हैं आपको पता होना चाहिए कि वो ऑथर्स जिनकी बुक आप ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, N Awasthi sir, M S Chauhan sir और डी सी पांडे सर, उनकी लाइव क्लासेस देखना, उनसे लाइव इंटरेक्शन करना अब संभव है। कोटा के वो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स, वाइब्रेंट, न्यूक्लियस, बंसल, इनके नाम आपने सुने होंगे, उनसे लाइव पढ़ना, उनकी क्लासेस में रेगुलरली देखना और ऑब्वियसली अपने भी बहुत सारे बैचेस वहाँ पे चले हुए हैं, आगे भी चलते रहेंगे। तो इस तरह का कारवां चलता रहे और आप लोगों को भी लाइव क्लास एनवायरनमेंट पूरा का पूरा अनलिमिटेड एक्सेस के साथ इंडिया के सारे एजुकेटर्स, सारी की सारी क्लासेस मिस हो गई है तो रिकॉर्डिंग, जैसे कि यहाँ पे तीन साल के अंदर हमने बहुत सारे कोर्सेज कर लिए हैं, 21 एस्पिरेंट, 22 एस्पिरेंट, जो भी एस्पिरेंट्स यहाँ पे सोच रहे हैं कि यस हमें क्या मिलेगा, सब कुछ मिलेगा बेटा, सारा का सारा मटीरियल, सारी की सारी टेस्ट्स। कई बार टेस्ट सीरीज के लिए आपको एंड में जाके एक्स्ट्रा और पैसा देना पड़ेगा, क्रैश कोर्स का अलग, इस तरह का एनवायरनमेंट नहीं है अनअकैडमी पे। आप एक बार फीस पे करते हैं, इनफाइनाइट अनलिमिटेड खेल सकते हैं। That is Unacademy for you, unbelievable unstoppable बनाता है आपको। और वो प्राइस आपको देनी होती है rupees seventy per month, rupees seventy per day, sorry twenty one hundred per month is I think a very affordable price, जो कि आप लोग JEE और नीट की प्रिपरेशन के लिए अगर कहीं और दे रहे हैं और इससे कई गुना ज़्यादा दे रहे हैं तो एक्चुअली मतलब you could have done much better in this price. ठीक है, ये बात सोच के कभी देखना कि किस तरह से आपको सब कुछ मिलना और वो भी एक जगह पे मिलना कितना इम्पॉसिबल है, और वो अनअकैडमी आपके लिए करता है। इनफाइनाइट डाउट क्लियरिंग, जैसे कि आपको रात के दो तीन बजे किसी क्वेश्चन में डाउट आता है, उसका फोटो लेके आपको उसका वीडियो सोल्यूशन दिख जाता है। वन ईयर प्राइस और टू ईयर प्राइस देख लो, पर मंथ पेमेंट भी कर सकते हैं, ईएमआई पे एक्स्ट्रा इंटरेस्ट भी नहीं देना। ये सारी फैसिलिटीज अवेल करके जयंत कोड से एनरोल करिए। जयंत कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है, जयंत या जयंत लाइव कोड से आपको साथ साथ ये भी पता चलता है कि मेरे थ्रू बच्चों आप लोग अगर इस कोड को यूज़ करके आते हैं, जैसे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे फ्री टेस्ट हैं, उनको भी अनलॉक करते हैं जयंत कोड से, तो मुझे पता चलता है आप मेरे थ्रू आए हैं और we can have a lot of fun on the Unacademy subscription. Meanwhile हम लोग अभी जो capacitor का एक बेसिक कंसेप्ट कर चुके हैं उसको एक बार रिवाइज करते हैं जल्दी से बच्चों कि कैसे एक capacitor, पैरेलल प्लेट capacitor में इनफैक्ट अगर आपको डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स दिया है, distance between the parallel plates ये डी दिया है और उसका एरिया ऑफ द प्लेट दिया है, तो हमें पता है कि plus Q minus Q charges appear होने से उस एक सेटअप की कैपेसिटी है ना, कैपेसिटी मतलब एबिलिटी टू होल्ड चार्ज एक बन के आती है, और वो कैपेसिटेंस का ही फॉर्मूला हमने पैरेलल प्लेट capacitor के लिए A epsilon naught by D prove किया हुआ है। लेकिन प्रूव कैसे किया, I think more important than this formula is actually बच्चों तो कंसेप्ट है। ये फॉर्मूला तो हमने डिराइव कर लिया, इसको याद रखेंगे और बहुत सारे क्वेश्चन भी कर लेंगे, लेकिन बच्चों concept is the real king. यहाँ पे अगर एक कंसेप्ट हमने डिस्कस किया था कि कैसे इन जनरल किसी भी सिचुएशन में, not just PPC, cylindrical, spherical ही नहीं बच्चों, किसी भी सिचुएशन में इमेजिन करो अगर आपको कैपेसिटेंस की वैल्यू डिटरमाइन करनी है तो उसके लिए ये तरीका है, ये फोर स्टेप मेथड है। इसमें देखना क्या क्या आपको करना है। पहले तो प्लेट्स पे plus Q minus Q charge लगा दो। यूजुअली नॉर्मली किसी भी सेटअप में आपको plus Q minus Q charge दिया रहेगा, पहले से नहीं दिया है तो उसको प्रोवाइड करो, ठीक है। फिर electric field between the plates of the capacitor निकालना है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हो सकता है आपको नेचुरली आती हो, हो सकता है आपको किसी केस में डिराइव करनी पड़ जाए, जैसे कि इस केस में sigma by two epsilon naught एक साइड की वजह से होता है, तो overall sigma by epsilon naught हो जाता है, और उस तरह से हमने क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट लिखा था। फिर उस केस में वी पोटेंशियल डिफरेंस भी आप डिटरमाइन करोगे, चाहे तो इस फॉर्मूले को यूज करो चाहे किसी भी और तरीके से, ठीक है। But I think using this will ensure that किसी भी जनरल सिचुएशन में हम potential difference between positive and negative plate याद है, V is V plus minus V minus, और वो निकालने के बाद आपको ऑब्वियसली मास्टर इक्वेशन कैपेसिटेंस की बेसिकली जो डेफिनेशन है, charge stored on the positive plate per unit potential difference between the positive negative plate, ये कैपेसिटेंस की वैल्यू देता है। तो मैंने आपको दो क्वेश्चन होमवर्क में दिए थे, एक बार जल्दी से उनको हम लोग कर लेंगे। ये बेसिकली इसी मेथड की एप्लीकेशन है और इनसे जो फॉर्मूले बनेंगे वो भी अपने काम के हैं। तो let's come to the second type of capacitor which is the spherical capacitor. पहला वाला हमने पैरेलल प्लेट capacitor पढ़ा है, सेकंड वाला क्या है, स्फेरिकल capacitor. नाम से जैसा लग रहा है कि यहाँ पे स्फीयर्स होंगे, है ना। अब कितने स्फीयर हैं, क्योंकि capacitor बच्चों बनता है दो, दो, अ, कंडक्टर्स से, राइट। तो यहाँ पे भी आपको दो कंडक्टर्स, दो स्फेरिकल capacitor इस, इस तरह से लेने हैं। एक कंडक्टिंग स्फीयर है ना, surrounded by another conducting spherical shell, है ना। इसका डायग्राम भी आप लोग बनाएंगे कि कैसे ये अंदर वाला एक स्फीयर है, है ना। ये हो सकता है सॉलिड है या ये हो सकता है शेल भी है। बच्चों पता है अपने को दोनों ही केसेस में जब हम इसे कोई एक चार्ज प्रोवाइड करेंगे, that charge will come only on the surface of it. क्या ये बात हमको ऑलरेडी पता है? क्या हमने गॉसेस लॉ के लेक्चर नंबर 6 में कंडक्टर का कंसेप्ट थोड़ा बहुत पढ़ा है, या फिर मतलब उसको भी स्किप कर देना, कर दिया? यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि मतलब हमेशा नए टॉपिक के एल वन में आते, मुझे भी याद है यार, हम जब JEE की तैयारी करते थे, जब नया टॉपिक चालू होता था तो पूरा जोश रहता था यार इस वाले को तो लास्ट तक देखेंगे, पूरा ख़त्म करेंगे और कोई भी मतलब आनाकानी नहीं होगी इसमें, पूरा का पूरा होमवर्क करके रहेंगे। लेकिन यार वो जोश ठंडा ना पड़ने पाए, वो का वो जोश के साथ होश, होश होना चाहिए ना। मतलब मैं यहाँ पे, अ, बहुत सारे एस्पिरेंट्स को ट्रेन कर चुका हूँ और मुझे हमेशा ऐसा लगा है कि कई बच्चे बहुत ज़्यादा ओवर एक्साइटेड होते हैं हर बार फ-, जब भी, जब भी पहला लेक्चर चालू किया हो, लेकिन वो एक्साइटमेंट को बरकरार रखना और रादर हैविंग अ काम, है ना, बोलते हैं ना keep calm and do your job, उस तरह का एक एटीट्यूड ज़्यादा लंबे टाइम तक प्रिवेल करता है। एनीवे आप लोग को यहाँ पे मैं क्या बता रहा हूँ बच्चों, अंदर वाला एक स्फीयर हो सकता है या स्फेरिकल शेल हो सकता है, ठीक है। दोनों ही केस में सॉलिड स्फीयर भी हुआ, लेकिन it is a solid conducting sphere, समझ रहे हो। कंडक्टर है तो जो भी उसको चार्ज दिया है वो उसकी सरफेस पे ही रिसाइड करेगा। क्या ये बात क्लियर है? तो let's give this a plus Q charge, ठीक है बच्चा। उसकी आउटर सरफेस पे इस शेल की इनफैक्ट जो इनर वाली सरफेस होगी, समझ रहे हो आप, ये जो कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल इसके ऊपर चढ़-, चढ़ा हुआ है, है ना, सराउंडेड है, this one is Surrounded by a conducting spherical shell. तो वो शेल को आपको एक माइनस क्यू चार्ज देना है, ठीक है। और देखना एक सिचुएशन हम और डिस्कस करेंगे जिसमें इसको अगर आपने माइनस क्यू चार्ज नहीं भी दिया तो भी चलेगा ना, वो चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूशन का कंसेप्ट है। बट हाँ, अभी के लिए फिलहाल हमने अंदर वाले को प्लस क्यू चार्ज दिया बेटा, बाहर वाले को माइनस क्यू चार्ज दिया है। तो what is happening here, what exactly are we doing here? हम पहली स्टेप को फॉलो कर रहे हैं। हमने पहली स्टेप को फॉलो किया है यहाँ पे कि हमने सबसे पहले प्लस क्यू और minus Q charges respective plates को दे दिए हैं ना। दो कंडक्टर है तो एक पे प्लस क्यू, अंदर वाली पे प्लस क्यू, बाहर वाली पे माइनस क्यू दे दिया है। कोई दिक्कत? ठीक है, कैसे दिया भैया, कैसे भी दे दिया, <laughs> इंजेक्शन से दे दिया, जैसे भी दे दिया, बहुत तरीके हैं। एज I said थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे इस चीज़ को आज हम। लेकिन नेक्स्ट स्टेप क्या है बच्चों? The next step is determining the electric field between the plates. तो क्या प्लस से माइनस की दिशा में कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है? क्या लगता है बच्चों आपको यहाँ पे कोई तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, पॉजिटिव से स्टार्ट कर रहा होगा, नेगेटिव की डायरेक्शन में जा रहा होगा, और क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड को हम डिटरमाइन कर सकते हैं जी? क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू को, है ना, देखना कैसे थ्री डायमेंशन में लुक आ गया बढ़िया। और अंदर में मैंने कहीं भी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं बनाया, क्योंकि मुझे पता है कि कंडक्टर के अंदर अगर ये शेल भी होता तो शेल के अंदर, या ये पूरा सॉलिड है तो कंडक्टर के अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। और कहाँ से स्टार्ट कर रहा है? यहाँ, यहाँ, यहाँ से। और कैसे स्टार्ट कर रहा है? परपेंडिकुलर स्टार्ट कर रहा है। तो the next job is actually to find the electric field, है ना। Who can tell me what will be the electric field की वैल्यू आर डिस्टेंस पे, है ना। यहाँ से आप आर डिस्टेंस आगे आ गए तो आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या है? बड़ा आसान है, है ना। किसी ने होमवर्क में ट्राई कर लिया तो भी बताना। Third thing is to find the potential difference between positive and negative plate. You can do it either by minus E dot D R या और भी तरीके हैं, एज I said हम सारे तरीकों को एक्सप्लोर करेंगे क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अपन ने मास्टर कर लिया है तो ये सारी चीज़ें आती है ऑलरेडी। तो बच्चों यस, इस पॉइंट पे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, पहले जो आपने इसको प्लस क्यू और माइनस क्यू चार्ज दे दिया है, ठीक है, उस केस में क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू डिटरमाइन करने के लिए, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को अगर हम देखें रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में है, है ना, यहाँ पे आके रुक गई है इनफैक्ट, तो क्या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को देखें और समझें यार एक गॉसियन सरफेस हम ले सकते हैं, है ना, हम एक ऐसी गॉसियन सरफेस ले सकते हैं जो कि इस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन को परपेंडिकुलर काटती हुई निकल जाए, और वो एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ही हो सकती है, क्योंकि यस हमने सीखा है कि किस तरह की स्फेरिकल गॉसियन सरफेस लेनी चाहिए। जिन बच्चों ने सच में एक आ, क्या बोलते हैं कि भाई गोत मारी, हमारे यहाँ पे तो ऐसे ही बोलते हैं कि यार आपने गोत मार ली, आपने जो पुराने लेक्चर्स गॉसेस लॉ के नहीं देखे हैं या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के भी कुछ you know.
बंडल मार दिया या गोत मार दिया, ऐसा बोलते हैं हम लोग। तो ये अगर आपने कर दिया है तो यार मत करना, क्योंकि हमने याद है एक पीवाईक्यू सेशन किया है गॉसेस लॉ का, उसमें भी डिस्कस किया है कि कैसे अपने जो कंटेंट के हिसाब से हम चीज़ें डिस्कस करते हैं कि how should we take this kind of a Gaussian surface, इस गॉसियन सरफेस को हम सेलेक्ट कैसे करें। यहाँ पे ये Gaussian surface spherical Gaussian surface ही क्यों ले रहे हैं, है ना, ये सारी बातें अपन ने डिस्कस करी थी डिटेल में, दो पॉइंट्स बनाए थे, tips of selecting an ideal Gaussian surface, yes, और वो जो गॉसियन सरफेस थी उस केस में हमने आ, एक क्वेश्चन भी किया था प्रीवियस ईयर में, अभी रिसेंट ईयर में ही आया, और मेन का याद है स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन कि कैसे सच में वही चीज़ वो पूछ रहा है जो कि अपन ने लेक्चर में डिस्कस करी थी। It's very important to go through literally every lecture and also GPPs and PYQ sessions. Anyway, तो इस तरीके स्फेरिकल गॉसियन सरफेस में टू डिटरमाइन ई, क्या हम गॉसेस लॉ यूज कर सकते हैं बच्चों? गॉसेस लॉ की एक एप्लीकेशन है to determine electric field. Gauss's law से फ्लक्स भी निकाला जा सकता है। गॉसेस लॉ से किसी सिचुएशन में अगर एनक्लोज चार्ज आपको पता है तो फ्लक्स भी निकाला जा सकता है, बट मोस्टली इसकी जो एप्लीकेशन है वो कैसे है कि इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए गॉसेस लॉ का इस्तेमाल करते हैं हम, चार्ज एनक्लोज्ड को देखते हैं और एप्सिलॉन not से उसको इक्वेट कर देते हैं। तो बच्चों इस केस में total flux of this electric field through this spherical Gaussian surface क्या होगा? आप भी डायग्राम बनाना, ये एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस है, ध्यान देना इसका रेडियस are है बच्चा, इसका ये जो रेडियस है ये कितना है, आर है, ठीक है, स्मॉल are ले रहे हैं अपन, फिर इसको आर वन are to है ना, इस तरह से दो रेंज के बीच में इंटीग्रेट भी कर देंगे। बट फिलहाल के लिए अगर आपके पास एक गॉसियन सरफेस है आर स्फीयर का और हर एक पॉइंट पे उस गॉसियन सरफेस पे E is the magnitude of electric field, तो बड़ा आसान है, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ देखना, ये E into four pi R square हो जाएगा। जिस तरह पॉइंट चार्ज के लिए बाद में हमने एक सॉलिड स्फीयर के लिए अंदर बाहर और एक शेल के लिए भी अंदर बाहर गॉसेस लॉ के एप्लीकेशन करी थी लेक्चर फाइव में, वैसे ही आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से four pi R square surface area पे फ्लक्स कितना हो रहा है, फ्लक्स फील्ड लो इसकी, यहाँ पे बाहर में फ्लक्स जा रहा है, है ना, तो आउटवर्ड फ्लक्स कितना हो रहा है, इतना हो रहा है, but should that be equal to what, what, how much is the charge enclose, अंदर में कितना चार्ज है, तो ये सिर्फ पॉजिटिव वाला चार्ज अंदर में है। अब देखेंगे इस गॉसियन सरफेस के बाहर में ये नेगेटिव चार्ज है, है ना, ये नेगेटिव चार्ज तो बाहर में है, ये तो इस सरफेस पे माइनस क्यू है बेटा, which is outside the Gaussian surface and what is inside is the entire plus Q, isn't it? बहुत बेहतरीन। तो plus Q is the total in, uh, enclosed charge, inside charge, और E की वैल्यू यहाँ पे आ जाती है one by four pi epsilon naught Q by R square.
बहुत अमेजिंग, बहुत ही बेहतरीन। इससे ज़्यादा सस्ता क्या हो सकता था कि चार्ज अगर Q है तो R distance पे K Q by R square is the value of electric field not just in case of a point charge but also in case of a sphere, ठीक है। इस केस में हो सकता है गॉस लॉ की जरूरत भी नहीं हो आपको, अगर ऐसा चमक रहा है कि भाई ये सॉलिड स्फीयर से आर सेंटर पे है ना, R distance from the centre पे इलेक्ट्रिक फील्ड की value K Q by R square होती है, रेडियली आउटवर्ड होती है। और साथ साथ ये नहीं भूलना है अपने को कि नेगेटिव के अंदर, नेगेटिव अगर सरफेस पे है उस शेल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नेगेटिव का तो होगा ही नहीं, नेगेटिव का इन्फ्लुएंस अंदर वाले पॉइंट में तो होता ही नहीं है, ठीक है। ये भी बात, ये भी बात अपने को पता है। Alright, one thing is clear कि इलेक्ट्रिक फील्ड का ये मैग्नीट्यूड आ गया है बच्चों। What is the next step? Third step क्या है कि आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट के बीच में। क्या उसको निकालने के लिए हम फिर से इसी इलेक्ट्रिक फील्ड को इंटीग्रेट कर सकते हैं? देखिएगा यहाँ पे थर्ड स्टेप में वी निकालने के लिए मैं इस चीज़ का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। इस चीज़ को क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं हम? मैं यहाँ पे बहुत सारे बच्चों बोलेंगे अरे ऐसे भी तो कर सकते हो, बहुत तरीके बेटा, तरीके बहुत है, लेकिन हर तरीका आना चाहिए। I think जिस पॉइंट पे एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की हम कोशिश कर रहे हैं उसमें जितने तरीके हो सकते हैं पॉसिबल उन सभी को लगा देंगे तो अपने को ही फायदा होगा। मेरी आवाज़ सबको आ रही है? सबको चुपचाप, अ, मतलब अच्छे से सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये उत्तम वीर नाम का एक बच्चा है जो कि किसी रियो को यहाँ पे खोज रहा है, इसको, इसको जल्दी से रिपोर्ट कर दो, ठीक है। ये यहाँ पे कुछ तो और इंटेंट से आया, पढ़ने वाला नहीं है बच्चा। एनीवे आ जाओ यहाँ पे। अब बच्चों देखो आपको क्या करना है, यहाँ से इस आर वन डिस्टेंस से are to distance तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक हम मूव करेंगे, ठीक है। हमें पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसी डायरेक्शन में रेडियली आउटवर्ड है ना बच्चा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसी डायरेक्शन में है रेडियली आउटवर्ड, रेडियस के अलोंग, रेडियली आउटवर्ड मतलब भाई रेडियस के अलोंग इस तरह से बाहर की तरफ। और उसमें अगर हम एक छोटा डी आर डिस्प्लेसमेंट ले रहे हैं तो ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, ठीक है। इस पूरी चीज को हम कैसे ओपन करेंगे, D V is equal to minus E D R cos of zero degree. बहुत बेहतरीन, ध्यान देना यहाँ पे एक बार लिखना छोड़ देना हो सकता है। फिर अगर हमने यहाँ पे ई की वैल्यू आर डिस्टेंस पे निकाल ली है, which is how much, minus ना K Q by R square, तो ये आर स्क्वायर मैंने अलग लिख दिया, डी आर मैंने अलग लिख दिया और मैंने डी वी यहाँ पे लिख दिया। और अब इसको हम इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है, क्योंकि के क्यू वाला पार्ट कांस्टेंट है और माइनस कहाँ से आ रहा है, डेफिनेशन से, ओरिजिनली जो अपनी डेफिनेशन होती थी उसी से माइनस आ रहा है। और वन बाय आर स्क्वायर का integration minus one by R होता है, कितने बच्चों को क्लियर है, है ना।
यहाँ पे भी हम लिमिट्स रखेंगे। ये एक तो वन बाय are का अभी लिख लो आपको, है ना, अभी आई थिंक क्लियर हो गया होगा। यहाँ से यहाँ तक वन बाय एक्स स्क्वायर का जैसे इंटीग्रेशन आप कैसे करते हैं, x to power minus two और that is equal to x to power minus one by minus one, ठीक है। फिर लिमिट्स लगाते हैं तो अपन, तो वो माइनस भी आना चाहिए, माइनस माइनस एक्चुअली प्लस हो जाएगा, अपने लिए अच्छा है, ठीक है। बट लिमिट पे आते हैं बच्चों, लिमिट क्या रखें, तो ध्यान दीजिएगा लिमिट के लिए आप यहाँ से यहाँ पे जा रहे हैं, आपका इनिशियल पॉइंट ये है, आपका फाइनल पॉइंट ये है। आप अगर पॉजिटिव से नेगेटिव प्लेट पे आ रहे हैं तो इनिशियल से फाइनल, ये मैंने लिखा, समझ में आ रहा है, इनिशियल पोटेंशियल फाइनल पोटेंशियल। उसी तरह से मैं आर वन से are to पे आ रहा हूँ, जब मैं इनिशियल से फाइनल पे मूव कर रहा हूँ, ध्यान देना सेंटर से डिस्टेंस आर वन से are to तक आ रहे हैं। और पोटेंशियल यहाँ पे कितना है, इनिशियली आर वन पे पोटेंशियल कितना है बच्चों, देखो आर वन पे पोटेंशियल कितना है, आर वन पे पोटेंशियल we plus है, are to पे पोटेंशियल we minus है। इस तरह से प्रॉपर लिमिट रखनी बहुत जरूरी है, अभी लिख लो, ठीक है। आप लोग अगर राइट हैंड साइड को देखेंगे, सॉरी लेफ्ट हैंड साइड को देखेंगे, V minus minus V plus हो जाएगा बच्चा, अपर माइनस लोअर, ठीक है। ये माइनस माइनस भी प्लस कर दूं, ठीक है, और one by R two minus one by R one, देखो मैंने लिखा है, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है तो बता देना। इस चीज़ को इनफैक्ट अपन फ्लिप करके भी लिखेंगे, इस चीज़ को अपन थोड़ा फ्लिप करके लिखेंगे, because V is actually positive minus negative का डिफरेंस, ठीक है। तो के क्यू यहाँ पे हो सके तो एलसीएम भी ले लो, बट आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे R one minus R two के बजाय R two minus R one आ जाएगा, विच मेक्स मोर सेंस, क्योंकि आपने higher radius minus lower radius, बड़ा रेडियस माइनस छोटा रेडियस, बड़ा रेडियस माइनस छोटा radius, R two minus R one positive आना चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस पॉजिटिव आना चाहिए। इस चीज़ को मार्क करके एक बार रख लो, इसको बाद में अपन थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताना जल्दी से लाइव चैट में, मैं देख रहा हूँ आपकी लाइव चैट, ठीक है। बहुत बढ़िया Priya, very good, crystal, crystal clear, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, है ना। वी माइनस से प्लस कैसे आया फिर से देखो, आप यहाँ से यहाँ जा रहे हो बेटा, है ना, एक तो डिसाइड कर लो कहाँ से कहाँ जा रहे हो। जब आपका डी आर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, आप किस दिशा में जा रहे हो, हम जा रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की दिशा में, है ना, कीपिंग इट वेरी सिंपल। लेकिन उसमें दिक्कत ये आ जाती है कि आप फाइनली जहाँ पे हो वो नेगेटिव प्लेट है, नेगेटिव प्लेट और है ना we fine, क्योंकि इनिशियल फाइनल आप क्या लिमिट क्या रखते हो, आप बेटा लिमिट क्या रखते हो कि आर इनिशियल से आर फाइनल, और वी इनिशियल पॉइंट पे और वी फाइनल पॉइंट पे। तो भैया फाइनल पॉइंट क्या है तुम्हारा? फाइनली आप यहाँ पे हो ना, आप यहाँ से यहाँ पे आ रहे हो, फाइनली यहाँ पे हो, इनिशियली यहाँ पे हो। ये एक तरीका हुआ। इसमें आपने अब लिख तो ऐसे दिया, लेकिन ये चीज आपको पता है नेगेटिव आएगी, upper limit minus lower limit, we know negative है ना, अपने को पता है कि इस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज होता है। भाई ये चीजें सीखी हुई है तो इनको समझो, इस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज होता है तो this minus this must be a negative thing. क्या आ रही है कि यहाँ देखो एलसीएम लेने के बाद R one minus R two आएगा बेटा, एलसीएम लेने के बाद R one minus R two आएगा। यार आर वन छोटा है आर टू बड़ा है, आर वन छोटा है आर टू बड़ा है, तो डेफिनेटली ये भी नेगेटिव आ रहा है, ये भी नेगेटिव आ रहा है, तो दोनों साइड को अपन ने माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, फ्लिप कर दिया। वैसे भी वी का जो वैल्यू है वो higher potential minus lower potential होता है, हायर यहाँ पे लोअर यहाँ पे, और उस केस में ये देख लो R two minus R one आ गया यहाँ पे, R two is bigger R one is smaller. Clear? मस्त मस्त का, ठीक है। ये चीज को एक बार सेव करके रख लो, है ना, इसको राइट क्लिक करके सेव कर दो एक बार। वन इक्वेशन टू इक्वेशन बोलना चाहिए वैसे इसको, क्योंकि ये सेकंड रिजल्ट अपन ने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो ये चीज अगर आपके पास आ चुकी है, ठीक है, एक और बात बता दूं कि ये लंबा तरीका है, ठीक है, ये इस तरह से डिराइव करने का एक तरीका है जो कि मैं चाहता हूं कि जो भी बच्चा JEE की तैयारी कर रहा है उसको आना चाहिए। हालांकि ये एक तरीका है जो कि यूजुअली कई, कई जगहों पे जैसे मतलब बुक्स में भी स्किप कर देते कि ये तरीके से नहीं कराएंगे, कुछ और तरीके से कराएंगे। पर बेटा स्टैंडर्ड जो मेथड होता है, एक जो जनरल मेथड जो होता है ना, वो सबसे ऊपर होता है। जनरल मेथड मतलब किसी भी सिचुएशन में काम करेगा ना। आप यहाँ पे इसके दो अगरबत्ती फूल वगैरह लगा दे, जनरल मेथड है। इस तरह के बहुत सारे जनरल मेथड बताऊंगा, कोई भी सिचुएशन में कुछ भी निकाल सको, क्योंकि एडवांस में यार कोई स्पेसिफिक चीज़ थोड़ी आएगी, एडवांस में यही चीज़ फिर से डिराइव करो थोड़ी आएगी। हाँ बोर्ड में ज़रूर आ सकती है। तो बोर्ड वाले में अगर ये क्वेश्चन पाँच नंबर छः नंबर का भी है तो उतना कंटेंट तुम्हें देना आना चाहिए, ठीक है। तो एक और देखो तरीका, मेथड नंबर टू यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, इसी चीज़ को वी को डिटरमाइन करने का। क्या डिटरमाइन कर रहे हैं अपन? वी, है ना। देखना यहाँ पे वी निकालने के लिए क्या और तरीका है आपके पास, क्या मेथड नंबर टू है। तो यहाँ पे आप क्या करो, सिंपल सी बात है जी, अगर आपके पास पॉजिटिव प्लेट है तो पॉजिटिव प्लेट का पोटेंशियल आप लिख सकते हो, है ना। Once you know what charges are appearing here, तो यहाँ पे देखना एक और चीज़ मैंने ट्विस्ट डाल दिया, एक छोटी सी और चीज़ मैंने कर दी, मैंने ग्राउंडिंग कर दी है। मैंने ये बाहर वाली प्लेट जो कि नेगेटिव प्लेट है उसको ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया। ग्राउंड से कनेक्ट करने का मतलब क्या होता है बेटा, कि इसका पोटेंशियल मैंने जीरो कर दिया है। समझ रहे हो आप मेरी बात? ये जो बाहर वाली प्लेट है उसको मैंने ग्राउंड से यानी कि अर्थ माता से कनेक्ट कर दिया एक्चुअली, जिसका मतलब ये होता है कि आपने अर्थ का पोटेंशियल और बाहर वाली प्लेट का पोटेंशियल दोनों जीरो कर दिया। अर्थ का पोटेंशियल जीरो होता है, आपकी जो नेगेटिव प्लेट है उसका पोटेंशियल जीरो हो गया है, ठीक है। अब देखना इसमें ये एक चीज़ होती है, बढ़िया चीज़ होती है, मस्त चीज़ होती है। इसको अपन एक बार के लिए ऐसे समझे कि शुरू में तो इस पर कोई नेगेटिव चार्ज है ही नहीं, शुरू में इसको आपने नेगेटिव चार्ज ना तो दिया और ना इस पे है, ठीक है बेटा। यहाँ पे इनिशियली अज्यूम करो कोई भी चार्ज नहीं है, नहीं है तो फिर क्या होगा, आपने क्या किया, सिर्फ पॉजिटिव चार्ज इस सरफेस को दे दिया, अंदर वाली सरफेस को प्लस क्यू आपने दिया, जैसा आपका काम था स्टेप वन में प्लस क्यू माइनस क्यू देना, उसका आपने आधा ही काम किया कि इस इनर सरफेस को आपने प्लस क्यू दिया। अब देखो होता क्या ऑटोमेटिकली, अगर आपने आउटर सरफेस को ग्राउंड से कनेक्ट किया है, पहली बात तो ग्राउंड से कनेक्ट करने का मतलब क्या है, इसका पोटेंशियल आपने जीरो कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे पोटेंशियल जीरो होने का क्या मतलब है, क्या तात्पर्य है कि इस के क्यू बाय कैपिटल आर है ना, इसको अपन बी नहीं लेंगे, इसको एक बार के लिए कैपिटल आर लेंगे, यहाँ से यहाँ तक जो are to लेते आए ना अपन वही लेंगे यार, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्यू की वजह से, क्यू की वजह से पोटेंशियल क्या होगा, के क्यू बाय are to, ठीक है। तो क्या लगता है कि इस अंदर वाली सरफेस पे कोई एक चार्ज अपीयर हो जाना चाहिए सो that ये अंदर वाली सरफेस का चार्ज और इसका पोटेंशियल आउटर सरफेस पे जीरो हो जाए, है ना। एक बार के लिए पेन वेन छोड़ देना, वरना क्या होगा तुम लोग ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे उस पॉइंट पे, फिर मुझे मज़ा, मुझे भी मज़ा नहीं आएगा, आपको भी नहीं आएगा, ठीक है जी। आप लोग को यहाँ पे पेन वेन एक बार छोड़ देना। मैं क्या कह रहा हूँ, मैं एक कहानी कह रहा हूँ, इमेजिन करो कि अगर हमने जैसे दो शेल लिए स्फेरिकल, ठीक है, उस केस में बाहर वाले को अपन ने ग्राउंड कर दिया, उसका क्या मतलब है, उसका पोटेंशियल हमने जीरो किया जी, पूरे का अपन ने पोटेंशियल जीरो किया, अंदर वाले को जरूर चार्ज दिया अपन ने, अंदर वाले की वजह से पोटेंशियल, अंदर वाले क्यू की वजह से बाहर की सरफेस पे पोटेंशियल क्या के क्यू बाय are to होगा बेटा, ठीक है। अब अपने को चाहिए पोटेंशियल तो जीरो, यहाँ पे अपने को पोटेंशियल चाहिए जीरो, तो क्या हम बोल सकते हैं कि ऑटोमेटिकली इस पे एक ऐसा माइनस क्यू भी आ जाएगा कि उस माइनस क्यू का इफेक्ट भी, है ना, यहाँ पे माइनस क्यू का इफेक्ट भी इसके साथ पोटेंशियल को जीरो कर देगा, यस और नो। तो यहाँ पे V of the outer sphere, V of the outer shell will be zero only when यहाँ पे एक माइनस क्यू चार्ज आ जाएगा। और वो माइनस क्यू चार्ज पता है कैसे आ जाएगा, वो माइनस क्यू चार्ज यहाँ पे अर्थ से इलेक्ट्रॉन्स आएँगे इस सरफेस पे, क्योंकि electron is the only thing that can move easily, no. Ions तो मेटल में कैसे होते हैं, रिजिड होते हैं, एक ही जगह पे बाउंड होते हैं। अपन ने लेक्चर सिक्स ऑफ गॉसेस लॉ में देखा इलेक्ट्रॉन्स कैन इजीली मूव, तो वो इलेक्ट्रॉन ग्राउंड से अर्थ एक्चुअली डिलीवर करेगी उन इलेक्ट्रॉन को। तो यहाँ पे एक क्या चार्ज आ जाएगा, मैं ये पूछ रहा हूँ। हमने ये देखा कि यहाँ पे एक माइनस क्यू चार्ज आ जाएगा। वो माइनस क्यू चार्ज क्यों आ रहा है, ताकि प्लस क्यू और माइनस क्यू का इफेक्ट आउटर सरफेस पे जीरो हो जाए। और क्योंकि ये सारी चीज़ें उन्होंने पढ़ी है तो फिर मैं यहाँ पे अज्यूम कर रहा हूँ कि हाँ भैया थोड़ा तो समझ में आया होगा कि अपन ने एक एक्स्ट्रा चीज़ किया यहाँ पे। अपन ने पहले ग्राउंड नहीं किया था, पहले यहाँ देखो ना, इसको ग्राउंड नहीं किया अपन, इसको प्लस क्यू भी दिया, इसको माइनस क्यू भी दिया, but what I can do still, है ना, मैं और क्या कर सकता हूँ, इसको प्लस क्यू दिया है और इसको ग्राउंड कर दिया है, ठीक है। तो ये प्लस क्यू देने की वजह से यहाँ पे ऑटोमेटिकली माइनस क्यू आ जाएगा।
यहाँ पे माइनस क्यू क्यों आ जाएगा? क्योंकि पोटेंशियल जीरो रखना है, number one. One more rule is कि भाई आप लोग अगर इसके अंदर डुबोई हुई गॉसियन सरफेस लोगे, अगर इस शेल के अंदर अंदर गुजरती हुई गॉसियन सरफेस लोगे, तो उसके अंदर का टोटल चार्ज क्या होना चाहिए? Zero. Remember all that, conductor के लेक्चर में अपन ने यही किया था कि ये प्लस क्यू है तो यहाँ माइनस क्यू इंटरनल सरफेस पे ऑटोमेटिकली आ जाना चाहिए because the total charge becomes zero. तो I am in fact kind of planning to create some extra sessions, है ना। कई बार मुझे लगता है कि एक पर्टिकुलर जो सब टॉपिक है, छोटा टॉपिक होता है, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा कहीं ऊपर ऊपर जाता है बच्चों से। मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ एक्स्ट्रा सेशंस करूं, ठीक है। अगर आप if you are up for it तो आज कमेंट्स में डाल देना। एक्स्ट्रा सेशंस मतलब जैसे कि अपन चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूशन पे अपन एक अलग से दस पंद्रह मिनट का सेशन लगा सकते हैं, ठीक है। और उसका नाम भी क्या होना चाहिए ये भी आप लोग इनफैक्ट मुझे सजेस्ट कर देना कमेंट्स में आज के इस वीडियो में, ठीक है बेटा, ताकि अपन इस तरह की एक और सीरीज लॉन्च कर दें तो आपको ही फायदा होगा। मीनवाइल ये देखो ना, पोटेंशियल जीरो करना आउटर सरफेस पे अपना एम है, है ना, क्योंकि ग्राउंड कर रखा है। और पोटेंशियल इनर सरफेस पे क्या है, पोटेंशियल अंदर वाली सरफेस पे क्या होगा, अब देखना यार, ध्यान देना। इस वाले पॉइंट पे मैं पोटेंशियल निकालने की कोशिश कर रहा हूँ using the formula of potential जो शेल के केस में, स्फीयर के केस में आता था अपने को। इसकी सरफेस पे क्या होगा, के क्यू बाय आर वन बेटा, ठीक है। और देखना माइनस क्यू की वजह से अंदर वाले पॉइंट पे, माइनस क्यू की वजह से उसी के सरफेस पे नहीं पूछ रहा अभी, माइनस क्यू एक शेल पे चार्ज है, उसके एक अंदर वाला पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होता है, तो क्या पोटेंशियल शेल के अंदर उतना ही होता है जो सरफेस पे होता है? क्या पोटेंशियल एक शेल की वजह से जिसपे माइनस क्यू चार्ज है बेटा, उसकी सरफेस पे जितना होता है, सरफेस पे जितना होता है उतना ही अंदर में भी होता है। बट इसकी सरफेस पे क्या है बेटा, इसकी सरफेस पे के क्यू बाय आर वन है। ये एक स्टेटमेंट लिखा, समझ में आया? ये क्यों हुआ जीरो, समझ में आया? इन दोनों का डिफरेंस कितना होता है बता दो मुझे अब, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है, इन दोनों का अगर डिफरेंस नहीं, ये तो जीरो ही है, इन दोनों का डिफरेंस ले लेंगे हम, के क्यू कॉमन ले लेंगे, फिर से आएगा one by R one minus one by R two, और वो चीज़ आपकी बिल्कुल बेशक ऐसी आ जाती, यही आ जाती है। एलसीएम ले लो, एलसीएम ले लो, है ना, R two minus R one positive भी आता है, ठीक है बच्चा। तो यार ये एक और तरीका है, है ना। ये हो सकता है आपको, अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको ये बताया होगा तो बेटा यहाँ पे पोटेंशियल इन दोनों की वजह से ये होगा। हो सकता है ये भी नहीं बताया हो आपको, हो सकता है ग्राउंडिंग भी बताया हो, मतलब I don't know, जो भी है अपन ने सब सारी चीज़ें डिस्कस कर ली है, तो I am sure कि अब आप लोग मेथड टू से भी और बेटा मेथड वन से भी निकाल सकते हैं potential difference. By the way ये कर क्यों रहे हैं?
पोटेंशियल डिफरेंस क्यों निकाल रहे हैं, भूल तो नहीं गए कि अपने जो ओरिजिनल मेथड में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना थर्ड स्टेप है। प्रेफरेबली इस मेथड से निकालो, नहीं आ रहा है ये मेथड तो भी ट्राई करो, क्योंकि यही ट्राई करने से कंसेप्ट की क्लैरिटी आती है। और अल्टरनेटिवली ये अप्रोच भी रखो कि भैया यहाँ पे potential K Q by R, K Q by R two, तो यहाँ पे पोटेंशियल क्या है K Q by R one, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ K Q by R one और minus K Q by R two, ठीक है। इस चीज़ को खुद से एक बार repeat it again at home on your own, है ना। नहीं समझ में आया तो notes देखना, वीडियो भी मत देखना, नहीं समझ में आया तो notes को देख के फिर से रिकॉल करना कि हाँ यार सर ने कैसे किया था, हम उसको दोबारा करेंगे बिना notes को देखे पहले, नहीं होता है तो notes से, ठीक है, रीडू कर लेना। आ जाओ यार, अब कैसे थर्ड या फोर्थ स्टेप पे आ गए हम लोग। Fourth step is what? Fourth step is जब आपका वी आ गया है, Q आपको पता है कितना चार्ज दिया आपने, तो Q by V करने से, C equal to Q by V करने से कैपेसिटेंस आ जाता है। तो देखना यहाँ पे C equal to Q by V, C equal to Q by V क्या चीज़ है वैसे, ये डेफिनेशन है, this is the definition of capacitance, charge stored on the positive plate per unit potential difference between the plates, that part becomes how much, क्योंकि V की वैल्यू हमने ऐसे निकाल ली है। अब लिखो लिखो लिखो, इसको नहीं लिख रहे हैं तो कुछ समझ नहीं आएगा इसको, लेकिन लिखेंगे तो सब मस्का समझ में आएगा। यहाँ पे कुछ, कुछ तो कैंसिल हो रहा है, चलो ठीक है इसको कैंसिल कर दिया, और कुछ बच रहा है तो वो बचा हुआ सामान ही तेरा आंसर है। R one R two by R two minus R one into K मैं ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, डिनोमिनेटर में, या के का one by four pi epsilon naught numerator में भी आ सकता है। तो रिमेंबर बोथ these forms, दोनों ही फॉर्म को याद में रखो। मुझे बताओ कि डायमेंशनली सही आ रहा है कि नहीं, क्या ये चीज़ जो A epsilon naught by D था फॉर्मूला, उससे कंपेयर करके डायमेंशनली सेम आ रहा है, क्योंकि C equal to A epsilon naught by D, A epsilon naught by D was the formula for a capacitor, parallel plate capacitor obviously. उसकी ये और ये डायमेंशन सेम है क्या? डायमेंशन सेम है, डायमेंशंस ओपी, <laughs> ठीक है बेटा, area by length into epsilon naught और L one L one by L into epsilon naught, बिल्कुल वैसी डायमेंशंस भी है। क्या हम ये भी देख पा रहे हैं कि यह कैपेसिटेंस भी ज्योमेट्री पे डिपेंड कर रही है श्रीमान, ज्योमेट्री मतलब आर वन और are to पे डिपेंड कर रही है, और सिर्फ ज्योमेट्री पे थोड़ी डिपेंड कर रही है, मीडियम पे भी डिपेंड कर रही है कि भाई अभी तक तो वैक्यूम ही लेते आ रहे हैं तो एप्सिलॉन नॉट पे डिपेंड कर रही है, आगे अलग पे भी डिपेंड करेगी। बट यस, Capacitance of any setup depends on geometry and the medium in between. ये बात अपन ने पैरेलल प्लेट capacitor के लिए भी बोली थी और इसके लिए भी बोली थी कि capacitance depends on the shape या geometry of the capacitor. Shape के अलावा ज्योमेट्री भी बोल रहे हैं अपन, क्योंकि रेडियस पे भी डिपेंड कर रही है। देखो एक तो ओवरऑल शेप पे डिपेंड कर रही है, ये गोलू मोलू है, वो सधा हुआ था, ठीक है, तो शेप पे डिपेंड कर रही है, स्फेरिकल का अलग है, पैरेलल प्लेट का अलग है, and it also depends on medium. तो these are the two things on it it depends. Although एक मिसकंसेप्शन क्या है यार, कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या होता है, C equal to Q by V. देखना एक बार, कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है कि C equal to Q by V. तो चार्ज पे और पोटेंशियल पे डिपेंड करनी चाहिए कैपेसिटेंस, न को ना, never. It does not depend on charge, it does not depend on potential difference, क्योंकि जब हम कैलकुलेट करते हैं, चाहे पीपीसी हो चाहे स्फेरिकल हो, वैल्यू किस पे डिपेंड कर रही है, ज्योमेट्री पे, शेप पे और मीडियम पे। यस बच्चों, इज that amply clear? बहुत अच्छे से क्लियर है, ठीक है। कुछ पार्ट जो मैं बोल रहा हूँ पहले से, ये जो चीज़ें हैं ये क्या है, थोड़ी सी मैं समझ के ये बोला हूँ, ये, ये मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि मेरे बच्चे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स देख चुके हैं, ठीक है, और जेपीपी वगैरह भी कर चुके हैं। किसी को दिक्कत आ रही तो भाई आप लोग को दिक्कत आनी भी चाहिए, क्योंकि आपने कुछ चीज़ें अगर स्किप करी है, and if not write it properly, pause कर करके वीडियो को लिख लेना और उसको कर लेना, अच्छे से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ये चीज़ अपन ने कल भी देखी थी, ज्योमेट्री और मीडियम पे डिपेंड करता है, चार्ज पे और पोटेंशियल पे नहीं डिपेंड करता ना। ऑल दो फॉर्मूले में ये हैं, बट क्यू और वी, क्यू तो कैंसिल हो रहा है और वी तो अपन ने निकाला है। तो बच्चों यस, ये पोटेंशियल एनर्जी के कंसेप्ट पे भी आते हैं, बट उससे पहले जल्दी से हमने एक और टाइप का capacitor भी करना है, which is cylindrical capacitor. Let's do it. Cylindrical capacitor, ये वाला देखो 47 माइक्रोफैराड का जो सिलेंड्रिकल capacitor, असल में अंदर एक इनर सिलेंडर होगा और एक आउटर सिलेंडर होगा, है ना। इस तरह के दो सिलेंडर होते हैं बच्चों। आप इनके रेडियस are one are to मान लें और लेंथ एल मान लें। तो देखो किस तरह से इसका भी कैपेसिटेंस जो है हम इस मेथड से निकालेंगे, द फोर्थ स्टेप मेथड। इसका भी कैपेसिटेंस निकालने के लिए इस पे पॉजिटिव चार्ज देंगे, अंदर वाली इनर प्लेट पे, जैसे इनर स्फीयर पे अपन ने पॉजिटिव चार्ज दिया था तो इस पे भी पॉजिटिव चार्ज देंगे, ठीक है। इस बाहर वाली पे नेगेटिव चार्ज देंगे। अच्छा, अगर नहीं दिया है तो ग्राउंड करने पे क्या नेगेटिव आ जाएगा? बिल्कुल आ जाना चाहिए, वो बात भी है, ठीक है। और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड देखना किस डायरेक्शन में है, क्या इसको भी रेडियल बोल सकते हैं अपन? क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या रेडियली आउटवर्ड है समझ में आ रहा है, है ना? इस तरह से लाइन चार्ज का जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड फट पड़ रहा है, इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, कैसे निकालेंगे? इलेक्ट्रिक फील्ड पहले निकालते हैं ताकि पोटेंशियल वगैरह निकाल सके। इस केस में तो आपको पोटेंशियल निकालने के लिए इंटीग्रेट ही करना पड़ेगा, क्योंकि इस केस में पोटेंशियल अपन ने you know बहुत स्टैंडर्ड तरीके से कभी डिराइव नहीं किया। वैसे एक जगह डिराइव किया जहाँ पे अपन ने एक इनफाइनाइट लाइन का पोटेंशियल डिफरेंस निकाला था एक जेपीपी में, बट वही बात है कुछ बच्चे नहीं देखे हैं तो will actually make them do this question. Let's see how many of you answer it right. Question number one है क्या है आज का या टू है? I think पहले ही क्वेश्चन है। सर आप काले क्यों हो? यार मैं इतना काला तो नहीं हूँ यार, but thank you for noticing. कौन है ये? मेघ व्यास। I think तेरे नाम से तू मुझे ज़्यादा काला लग रहा है, बट मैं तो इतना काला नहीं हूँ यार। कम ऑन, हद कर रहा है तू तो। <laughs> जी सभी लोग लिख रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ है एन्युलर, जो कि मतलब IIT JEE के बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में एक्चुअली यूज़ भी हुआ है। तो मैं आप लोगों को इसलिए बार बार बोलता हूँ, प्रेरित करता हूँ कि भैया कभी कभी बीच में कुछ कुछ अंग्रेजी के शब्द यूज़ कर लें, ताकि क्या होगा कि एग्जाम में एकदम से देख के बम नहीं फटेगा। एन्युलर रीजन क्या होता है बेटा? जब दो स्फीयर्स के बीच में या दो सिलेंडर्स के बीच में एक खाली रीजन होता है ना, this is called the annular region. खाली जो स्पेस होती है ना वो एन्युलर रीजन होता है। ये वर्ड बार बार देखना आएगा आगे भी, मैग्नेटिज्म में भी आएगा देखना। तो yes, electric field in the annular region of a charged cylindrical capacitor, है ना, एग्जैक्टली ये चीज पूछ ली गई थी। आप समझ रहे हो कि भैया ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों निकालें, हम तो पोटेंशियल निकालते हैं। बात यह कि इस केस में तो पोटेंशियल एक बार डायरेक्टली निकाल भी नहीं पाओगे स्फीयर की तरह, और मुद्दे की बात यह कि इलेक्ट्रिक फील्ड पहले निकालना ही पड़ेगा। जिन बच्चों ने सी लिखा है मतलब उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ ट्राई किया है। असल में ये आता है के क्यू, ये कितना आता है टू के lambda by R, line charge जैसे ही आता है। तो देखते हैं कितना आता है, कैसे ये वन बाय are वाला ऑप्शन सही है। आ, तो हम लोग इस केस में क्या देखना, इस तरह की ज्योमेट्री लगा रहे हैं, आप भी इसको लिखना चालू करना। मैंने इसको प्लस क्यू चार्ज दिया, मैंने अंदर वाली सरफेस पे प्लस क्यू इनर सिलेंडर को दिया है, ठीक है ये बच्चा, और बाहर वाली सरफेस को माइनस क्यू दिया है, ठीक है, बाहर वाली सिलेंड्रिकल सरफेस को माइनस क्यू दिया है, जिसका are to radius है, अंदर वाले का आर वन रेडियस है। फिर अपन ने क्या किया है, ये आर रेडियस पे एक गॉसियन सरफेस ले ली है, ठीक है। इस गॉसियन सरफेस को अपन देखना ऐसे भी ले सकते हैं, यहाँ पे एक गॉसियन सरफेस ले ली है, जो कि सिलेंड्रिकल शेप की है। ऑब्वियसली अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इसको ऐसे काट रहा है तो यहाँ से आर डिस्टेंस पे एक गॉसियन सरफेस ले लिए एल लेंथ की, है ना, यही एल लेंथ की जो कि इस, आ, सिलेंडर का लेंथ है उसी एल लेंथ की ले लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक इसकी लेंथ भी एल है। ये एक ब्लू डॉटेड गॉसियन सरफेस दिख रही है, इसका रेडियस क्या है बेटा? इसका रेडियस है स्मॉल are, ठीक है, इसका रेडियस है स्मॉल आर, ओके। इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालेंगे? देखो एक काम तो अपन ने कर दिया, प्लस क्यू माइनस क्यू दे दिया है हमने फर्स्ट स्टेप, क्योंकि प्लस क्यू माइनस क्यू देना था प्लेट्स को, वो तो कर दिया है। सेकंड थिंग क्या करना है, अपने को इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, और उसके लिए बच्चों गॉसेस लॉ लगाने से मत कतराओ। अगर चैप्टर कर ही लिया है तो उसकी एप्लीकेशंस अलग-अलग टाइप की होती है, अलग-अलग टाइप की एप्लीकेशंस भी हमने लेक्चर फाइव में, लेक्चर सिक्स में भी करी है। आप लोग उसको करने से मत शर्माओ। आप यहाँ पे एक इस पॉजिटिव चार्ज को एनक्लोज करती हुई है गॉसियन सरफेस ले लो, पूरी की पूरी पॉजिटिव चार्ज इसके अंदर है, नेगेटिव इससे बाहर है। समझ में आ रहा है? इस पूरी पॉजिटिव सरफेस से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे कट रहा है, याद आ रहा है? Electric field radially outward direction में जा रहा है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ इलेक्ट्रिक फील्ड इसके जो कर्व्ड पार्ट है, इसका जो कर्व पोर्शन है, उस कर्व्ड पोर्शन को काट के बाहर जा रहा है। तो यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कितना, टू पाई आर एल, इतने एरिया को काट के जा रहा है। कर्व्ड पार्ट मतलब कर्व्ड सरफेस एरिया। अब बच्चों देखना यहाँ से यहाँ तक का रेडियस, अपन आर पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं ना, आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकाल रहे हैं यहाँ पे, इस पूरी सरफेस पे, इस पूरी सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड का फ्लक्स, आउटवर्ड फ्लक्स है। इसको टॉप व्यू देखेंगे अगर अपन बच्चों, अगर हम लोग टॉप व्यू देखेंगे, आप ये भी बनाना इनफैक्ट ज़्यादा क्लैरिटी आएगी, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी। यार अंदर वाला चार्ज प्लस क्यू है, है ना, ऑल्दो ये स्फेरिकल नहीं है, आप ऊपर से देख रहे हैं, आपको यहाँ पे लगा दिया, वो बच्चा है ना जो बोल रहा है कि आप इतने काले क्यों हैं, सपोज उसको मैंने ऐसे पकड़ा, ऐसे उल्टा कर दिया, ठीक है, इसके ऊपर ऐसे करके मैंने उसको दिखाया, देख क्या दिख रहा है अब, तो बोल रहा है कि सर ये गोले गोले दिख रहे हैं, ठीक है <laughs> गोले गोले दिख रहे हैं, और ये गोले गोले जो उसको दिख रहे हैं ये असल में सिलेंडर का इस तरह का ये डायमेंशन दिख रहा है, और बिल्कुल माइनस माइनस यहाँ पे नेगेटिव चार्ज भी है, ठीक है। मिलेंगे कभी तो उससे, क्या लग रहा है आपको, मिलेंगे। और ये आर डिस्टेंस पे अपन ने इस तरह का एक सिलेंड्रिकल शेल एलिमेंट ही लिया है ना, सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस ही लिया है बच्चों। सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस का रेडियस आर है, स्मॉल are, और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे कट रहा है, इसको इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे काट के जा रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड इसको ना रेडियली आउटवर्ड ऐसे काट के जा रहा है। आप साइड व्यू देख रहे हो वो ऐसे ऐसे बाहर जा रहा है, है ना, ऐसे ऐसे बाहर जा रहा है। और टॉप व्यू देख रहे हो तो वो रेडियली आउटवर्ड परफेक्ट आपको दिख रहा है। वो रेडियली आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फ्लक्स कितना बनता है, E into two pi R L. ठीक है बच्चा, राइट साइड में क्या लिखा है बताओ जल्दी से मुझे बताओ, लिखते भी रहो। और राइट साइड में क्या है, है ना, सही बात है, कैसा लगा? अरे रेसिस्ट नहीं होता ये, ये तो रेसिस्ट थोड़ी होता है। रेसिस्ट तो जब आप, हाँ वैसे होता है काइंड ऑफ, ठीक है, बट वो तो है तो हिंदुस्तानी। <laughs> उसको लग रहा है, देखो मैंने ब्लैक बैकग्राउंड रखा है, टी शर्ट भी ब्लैक है, बहुत सारी चीज़ों से ब्लैक इफेक्ट आ रहा है। नॉट दैट ब्लैक यार, कौन यार, मैं थोड़ा हर्ट हो गया यार, बुरा लगता है दोस्त, दिल से बुरा लगता है। मेरे वीडियो के नीचे ऐसे गंदे कमेंट्स ना डालें प्लीज़, मैं भी ऐसा नहीं। <laughs> ठीक है, जस्ट किडिंग। लैम्डा, लैम्डा कैसे आ गया यार, सुनो ना, क्यू प्लस क्यू लिखोगे ना एक बार के लिए, plus Q by epsilon naught लिखो, क्योंकि कितना चार्ज अंदर में है, प्लस क्यू पूरा जो इसको दिया अपन ने, माइनस क्यू बाहर में है, समझ में आ रहा है। अब इस चीज़ को थोड़ा सा रीअरेंज करो, बिल्कुल देखना यहाँ पे E is equal to one by two pi epsilon naught, Q यहाँ पे लिख दो, एल यहाँ लिख दो और आर भी लिख दो। देखो मैंने रीअरेंज करा है, है ना, इस तरह रीअरेंज किया है। यस, क्यू बाय एल वाली चीज़ को अब मैं क्या लिख सकता हूँ, क्यू बाय एल, इस पे क्या मतलब है कि कितना चार्ज पर यूनिट लेंथ चढ़ा हुआ है। क्यू बाय एल मतलब कितना चार्ज पर यूनिट लेंथ चढ़ा हुआ है, तो इसको भी मैंने टू के लिख दिया, इसको लैम्डा लिख दिया, इसको आर लिख दिया। ये बात क्लियर है कि नहीं भाई? ये इक्वेशन वन जैसे पहले बनाई थी अपन ने, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल दिया है, है ना। Thank you, thank you Ashra, <laughs> आपके कमेंट ने मेरा दिन बना दिया। You are looking smart sir, ऐसी बात नहीं, you are not black. I am not that black, I am not, I may be black, मतलब स्लाइटली गेहूँ हाँ, बट ठीक है यार। अब तो मतलब मैं वैसी फ़ोटो डालूँगा यार मेरे इंस्टाग्राम पे, तुम लोगों ने मेरे को ऐसा बोल दिया एक बच्चे ने, तो मैं ऐसी फ़ोटो डालूँगा जब तुम बोलोगे यार ये कुछ ज़्यादा ही गोरे लग रहे हो सर आप। <laughs> समझ नहीं आ रहा तो लिखो प्लीज़। एक दो बच्चे जो इस तरह की आ, थोड़ी सी आनाकानी पहले किए हैं उनको नहीं समझ आएगा बेटा, नहीं आएगा, but please push yourself. लिखो लिखो, डायग्राम बनाओ, दो डायग्राम, चार डायग्राम, सौ डायग्राम बनाओ, कभी तो आएगा समझ में, ठीक है। वरना ऐसे क्वेश्चन कैसे करेंगे अपन मस्के से कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, इलेक्ट्रिक फील्ड आर के प्रोपोर्शनल है इनवर्सली, ठीक है। तो यस, अपन ने ये वन बाय आर वाला लिख दिया, जिनको नहीं आता उन्होंने ये लिख के आया है, समझ में आ रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोग, ये एन्युलर रीजन, ये एन्युलर रीजन, ये दो रिंग के बीच का, दो स्फीयर के बीच का, दो सिलेंडर के बीच का जो खाली रीजन होता है ना, इसको अपन बोलते हैं एन्युलर। समझ में आया?
बीच वाला एन्युलर रीजन। चलो एनीवे, तो ये अगर अपने पास इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आई है बेटा, तो क्या इस केस में अब हम पोटेंशियल निकाल लें? क्या हम तीसरा जो हिस्सा है वो potential dV equal to minus E dot D R के अलावा किसी मेथड से कर सकते हैं? क्योंकि देखो बनना तो इंजीनियर है यहाँ पे, except for a few doctors जो कि बनेंगे बेशक। अगर Unacademy JEE पे कोई बच्चे फिजिक्स केमिस्ट्री उस लेवल पे बढ़ रहे हैं जिस लेवल की एडवांस में या आई के लिए ज़रूरत होती है, तो आप लोग तो एम्स जाओगे। यहाँ पे मैंने अपने करियर में दो साल पूरे मेडिकल के बैचेस को भी पढ़ाया है, मतलब आईआईटी के चलते थे और मेडिकल के भी चलते थे पैरेलल में। मुझे बोला गया आप वहाँ भी पढ़ाओगे क्या? मैंने कहा ट्राई करते हैं बिल्कुल, वाई नॉट। मतलब मैं I I am into trying new things in life, ठीक है। तो दो साल मैंने उनको पूरा पढ़ाया, इलेवन ट्वेल्थ पूरा, और बड़ा ही मज़ेदार मतलब उनका मेरा एक्सपीरियंस रहा। Those are very like obedient kids. ये इंजीनियर बड़े नालायक होते हैं, ठीक है, इंक्लूडिंग माई सेल्फ। <laughs> ये इंजीनियर जो पीसीएम लेते हैं थोड़े नालायक बच्चे होते हैं, ये ऐसी चीज़ें लिख देते हैं देखो चैट में, सोचो मतलब। बट ये जो बच्चे पीसीबी वाले होते हैं बड़े सिंसियर होते हैं, बड़े लवली, ज़्यादातर तो लड़कियां होती है, बहुत ही ज़्यादा समझदार। मतलब उनको एक बार कभी कुछ बोल दिया क्लास में, ऐसी चीज़ कोई कभी डिराइव करके बोल दी, याद रखना इसको, वो ज़िंदगी भर नहीं भूलते, ठीक है। और आप भूल जाओगे लेकिन उनसे पूछोगे ये कब पढ़ाया था मैंने, याद करो, वो बता देते हैं। ये अपने कुछ बच्चे हैं और जो डॉक्टर बनेंगे फ्यूचर में, उन सभी को सल्यूट है, ठीक है। चलो यार इस पे आ जाओ, ये चीज़ को अपन डिराइव करेंगे और इस चीज़ को हम कैसे डिराइव करेंगे फिर से ध्यान देना कि minus two K lambda divided by R. तो ये बात आपको समझ में आ गई कि two K lambda by R is also the expression of infinite line of charge, है ना। अगर यहाँ पे ये लैम्डा वाला सिलेंडर ना होता अंदर, बट एक इनफाइनाइट लाइन होता, तो उससे भी आर डिस्टेंस पे जब आप होते हो, उससे भी जब आर डिस्टेंस पे होते हैं, रेडियली आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड क्या बनता है बेटा, two pi two K lambda by R, ठीक है। यहाँ पे भी वैसी चीज़ है, यहाँ पे भी अपन ने, वहाँ पे भी याद करो ना एप्लीकेशन जब अपन ने गॉसेज लॉ की की थी, अपन ने वहाँ पे भी सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस ली थी लाइन ऑफ चार्ज के लिए, यहाँ भी वैसी ली है, तो कोई वो सिमिलरिटी वाली बात दिख रही है आपको, ठीक है। दो बार कर रहे हैं यार ये चीज़ तो अपन असल में। अब आपको क्या करना है, आपको कहाँ से कहाँ जाना है, आपको यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ से यहाँ जाना है। आप बताओ यार, आपको अंदर से बाहर जाना है बेटा या बाहर से अंदर जाना है? कहीं भी कैसे भी जा सकते हो आप, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। सेम ही रखते हैं, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में जाते हैं, उसी डायरेक्शन में रेडियस भी इंक्रीज कर रहा है आर वन से आर टू, तो सेम डायरेक्शन में जाते हैं तो कॉस जीरो डिग्री लिख दिया मैंने ऑलरेडी, और सेम डायरेक्शन में अगर जा रहे हो आप तो देखना इनिशियल से फाइनल पॉइंट पे जा रहे हो आप, क्या लिमिट्स रखें इंटीग्रेशन की, एक बार तो इसको इंटीग्रेट कर ही लो, है ना। और लिमिट्स क्या रखेंगे, minus two K lambda L N of R, limits क्या रखेंगे बेटा, क्या लिमिट्स रखेंगे, तो लिमिट्स आप रखेंगे from initial potential to final potential, यानी कि अंदर का पोटेंशियल जो कि पॉजिटिव प्लेट का पोटेंशियल है, अंदर कौन है, पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव प्लेट का पोटेंशियल, बाहर का पोटेंशियल नेगेटिव प्लेट का पोटेंशियल। ये बात क्लियर हुई। दूसरी बार कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ आप जा रहे हो, अंदर से बाहर फाइनल क्या है, बाहर वाला v माइनस फाइनल, और इनिशियल क्या है, v प्लस v प्लस। चलो ठीक है। फिर आर वन से are to integration में भी क्या लिमिट है आपकी, कैपिटल आर वन से capital R two, capital R लिख लेना इसको, है ना, आर वन से are to. देखो कुछ बुक्स में ए और बी लिखा होगा, कुछ केस में स्मॉल आर वन are to लिखा होगा, तो उससे कंफ्यूज तो नहीं हो जाओगे। अगर जैसे स्फीयर वाले क्वेश्चन में भी अपन स्मॉल आर वन are to की जगह ए बी लिख दें, स्मॉल आर वन are to की जगह ये ए बी वाला डायग्राम जो था ए बी लिख दें, तो कंफ्यूज बात तो नहीं हो जाओगे, लिख लोगे ना, समझ इतना तो समझते हो ना यार, ठीक है। यार जस्ट मेकिंग श्योर कि हाँ सभी लोग को आ रहा है समझ में। तो इसको अब सॉल्व कर लो, v minus minus v plus क्या हो जाएगा, माइनस टू के लैम्डा। लॉग क्या होता है, लॉग फंक्शन पता है, L N of R two minus L N of R one, ठीक है बेटा। L N of upper limit minus L N of lower limit, L N A minus B हो जाता है L N A by B, L N of A by B, ठीक है यार। ये सारी चीज़ें ना, एक जैसे लॉगरिथम का एक पूरा लेक्चर करता हूँ मैं जब मैं असेंशियल मैथमेटिकल टूल्स, जो कि बेसिक मैथ का अपना एक कोर्स है, बेसिक मैथमेटिक्स फिजिक्स की जान होती है, जो कि शुरुआत से ही अगर सीख ले बच्चा, ग्यारहवीं में ही अच्छे से पढ़ा दे उसको कोई, तो वो ट्वेल्थ के एंड तक बड़े आराम से बहुत सारी ऐसी मैथमेटिकल चीज़ें कर देता है, ठीक है। आप लोगों में से कई बच्चों ने नहीं की होगी, इसलिए बीच बीच में दिक्कत आती छोटे मोटे इंटीग्रेशन में भी, है ना। आप लोग को ये आदत डलवा देता हूँ। और हम लोग कल से ही, आज ग्यारह तारीख है ना, बारह मई से ही एक कोर्स चालू कर रहे हैं, जिसमें मैं शुरुआत में बेसिक मैथमेटिक्स लूँगा। मेरी बेसिक मैथ के कोर्स का नाम होता है essential mathematical tools for physics, essential mathematical tools for physics, ठीक है, ये कोर्स का नाम है। और ये हम दूसरी बार कर रहे हैं, तो टू डॉट ओ वर्जन है इसका ये, सभी मैं आपको आमंत्रित करूँगा। इसकी एक बार डेमो देख लेना, वीडियो देख लेना। इस कोर्स का जो मैंने डेमो बनाया वीडियो, कि भाई इसमें क्या कवर होगा, क्या नहीं होगा, किस तरह से हेल्पफुल होगा, वो देख लेना। आपको Unacademy dot com slash Jayant Nagda में अपकमिंग कोर्सेज में दिख जाएगा ये, ठीक है। और ये लेट देख रहे हो वीडियो तो नहीं दिखेगा। ये माइनस माइनस भी कैंसिल हो जाएगा जब हम इसको फ्लिप करेंगे, क्योंकि V, because as V is between V plus and V minus, ये आपने लिख दिया। ये क्या इक्वेशन नंबर टू अपनी, ये equation number two where we have found out the value of V। V की वैल्यू फाइंड करने का यही तरीका है इस केस में। V की वैल्यू बिना इंटीग्रेशन के इस केस में फाइंड करी भी नहीं जा सकती है। V की वैल्यू को हमने इसी तरह से एक इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज वाले क्वेश्चन में भी किया हुआ है, ठीक है। ये वाला अगर आपको क्लियर है, ये वाला आपको क्लियर है, तो यस आपको यहाँ पे फोर्थ स्टेप क्या करनी होती है बेटा, कैपेसिटेंस की definition. Definition of capacitance is Q by V. Q की वैल्यू निकाल रखी, वी की वैल्यू यहाँ पे है, इसको अगर आप डिवाइड कर दोगे <clears throat> ठीक है, और टू के को एक बार ऐसे रहने दो, लैम्डा को क्यू बाय एल लिख दो यार, ठीक है। लैम्डा को फिर से मैंने क्यू बाय एल लिख दिया, लैम्डा सिमिलैरिटी दिखाने के लिए लिखा है यहाँ पे, क्यू बाय एल को अपन ने एक पॉइंट पे लैम्डा लिखा है कि भाई इन्फाइनाइट लाइन का और इसका सेम होता है। But write it again as Q by L, और ये चीज़ L N of R two by R one कहाँ आएगी, डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में आएगी, न्यूमरेटर में आएगी। थोड़ा सा आँखें खोल के देखना, ध्यान से देखना, ठीक है। इसके डायमेंशंस भी देखना बच्चा, इसके डायमेंशंस भी, is it making sense? K Q by R वाले डायमेंशन है, एल एन में तो जो भी होता है वो डायमेंशन लेस होता है, लॉग के अंदर जो भी होता है डायमेंशन लेस होता है, ये बातें ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। और यहाँ पे बिल्कुल क्यू कैंसिल होने के बाद आपको क्या मिलता है, क्या मिलता है फॉर्मूला, ठीक है। C of a cylindrical capacitor with inner and outer radius as length as L, inner and outer radius as R1 and R2 is this. Alright, ऐसे ऐसे या 2 के डिनोमिनेटर में वाली एक फॉर्म और बना देते हैं, उसको भी आप ध्यान रखो और इसको भी ध्यान रखो, ठीक है, कि एक में 2 के डिनोमिनेटर में, एक में 2 पाई एप्सिलॉन नॉट न्यूमरेटर में, दोनों सेम बात है। दोनों के डायमेंशंस देख लो, डायमेंशंस डायमेंशनली ये और ये क्या सी के फॉर्मूले को वेरीफाई कर रहा है, देख लो यार डायमेंशनली। और इसको याद भी रखना, in case there is a simple question in JEE main some time you will have to apply this formula directly and get the answer. Simple question में इस चीज़ को डायरेक्टली अप्लाई करके आंसर निकालना होगा, थोड़ा अच्छा वाला होगा तो उसमें इंटीग्रेट इस तरह करना भी होगा, ठीक है बच्चों। बढ़ जाएँगे। क्या ये भी ज्योमेट्री और मीडियम पे डिपेंड कर रहा है? यस। क्या ये भी सिर्फ ज्योमेट्री मतलब आर वन आर टू और एल पे भी डिपेंड कर रहा है, देखो ये, और मीडियम पे तो डिपेंड कर ही रहा है, ठीक है। लेंथ बाय समथिंग है ना, या तो एरिया बाय डिस्टेंस होता था, है ना, L naught A by D, यानी कि area by length square by length होता था, या यहाँ पे सिर्फ न्यूमरेटर में लेंथ है, एल एन वाली चीज़ के अंदर डायमेंशन लेस होता है, डायमेंशनली भी करेक्ट है, ये भी हो गया आपका। तो जो आते हैं force between the plates of a capacitor पे, ठीक है, ये आपके बेसिक कुछ अंडरस्टैंडिंग हुई है। और अब आते हैं हम लोग एक जो चीज़ हम इस लेक्चर में एक तरह से डिराइव करने वाले हैं और यूज़ भी करने वाले हैं, वो है force between the plates of the capacitor. Heading बनाना है अच्छी सी बड़ी बड़ी, force between the plates of the capacitor एक कंसेप्ट है जो कि आपको आ, पहले भी थोड़ा बहुत तो आइडिया हुआ होगा। लेक्चर वन में अपन ने क्या बोला था कि अगर हमने इसको प्लस क्यू चार्ज दिया है, हमने इसको माइनस क्यू चार्ज दिया है, तो इन दोनों में एक अट्रैक्शन है बच्चों। पैरेलल प्लेट्स को प्लस क्यू यानी कि ऑपोजिट चार्ज दिया है, तो दोनों एक दूसरे का अट्रैक्ट कर रहे हैं और पकड़ के रखना पड़ता है, जकड़ के रखना पड़ता है, वरना दोनों चिपक जाएँगे, नेचुरल सी बात है। तो मुझे बताइए कि इन दोनों के बीच में वो जो अट्रैक्टिव फोर्स है।
है ना, जो नेगेटिव प्लेट पे ऐसे लग रहा है, पॉजिटिव पे ऐसे लग रहा होगा, नेगेटिव प्लेट पे निकालते हैं कि कैसे निकालेंगे, क्या लगता है कैसे निकालेंगे। तो क्या इस पॉइंट पे, क्या इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इस पॉजिटिव प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हमें पता है, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड का इनफैक्ट बच्चा डायरेक्शन भी पता है, ई प्लस का डायरेक्शन है ना। देखना यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ये बोल रहा हूँ कि यार इसकी वजह से ना एक इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है यहाँ पे जो कि इस दिशा में है। अच्छा, क्या उस इलेक्ट्रिक फील्ड की magnitude sigma by two epsilon naught है? क्या बच्चों एक परत की, एक प्लेट की, एक इन्फाइनाइट शीट की इनफैक्ट जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती थी जिसकी सिग्मा अगर चार्ज डेंसिटी होती थी तो किसी भी डिस्टेंस पे आर पे डिपेंड नहीं करता था, याद करो क्योंकि लार्ज प्लेट है, इनफाइनाइट प्लेट जैसी ले रहे हैं, तो क्या हम बोल सकते हैं sigma by two epsilon naught, not sigma by epsilon naught, क्योंकि सिर्फ पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे निकाल रहे हैं अपन। नेगेटिव खुद पे चार्ज फोर्स लगाएगा क्या? नेगेटिव खुद पे फोर्स लगा सकता है क्या? नेगेटिव पे कौन फोर्स लगा रहा है यहाँ पे? पॉजिटिव लगा रहा है। तो पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इतना बन रहा है, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हम क्यू की टर्म्स में निकाले थे कल, तो दोबारा निकाल लेते हैं कि भाई सिग्मा की वैल्यू जो है, सिग्मा की वैल्यू जो है वो अगर क्यू बाय ए है, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी अपन कल कर चुके हैं, उस चीज़ को एक बार रिकॉल किया मैंने। Do you agree? अब मुझे बताओ इस पर फोर्स कितना लग रहा होगा? क्या मैं बोल सकता हूँ then force acting on the negative plate is equal to Q divided Q into E, है ना भाई। नेगेटिव प्लेट पे ये जो फोर्स लगा रहा होगा वो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो मौजूद है। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड किसका, तो थोड़ा सा यहाँ पे गौर करना, मैंने डिटेल में थोड़ा सा इसलिए लिया है यार, इन सभी पॉइंट्स पे इलेक्ट्रिक फील्ड किसका लें अपन, जो ये पॉजिटिव प्लेट यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड बना रही है, पॉजिटिव प्लेट का इलेक्ट्रिक फील्ड जो एक ही सरफेस है इसकी, एक ही साइड है, दोनों साइड नहीं है, समझ रहे हो। कल अपन ने डिस्कस किया था यहाँ पे कि कैसे इसकी एक ही साइड में फोर्स चार्ज है, उसकी वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इतना है, और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर इतना है तो इस पूरी परत पे देखो ना, इस पूरी पे एक नेगेटिव चार्ज है, और negative charge into the electric field will give you the value of the force, है ना। फोर्स का मैग्नीट्यूड ऐसे निकालते हैं और डायरेक्शन अपने को पता है अट्रैक्टिव होगा तो लेफ्ट में ही होगा। फोर्स का मैग्नीट्यूड अपन ने निकाला है, डायरेक्शन ऑब्वियसली ऐसे होगा क्योंकि opposite charges attract each other. अपन मैग्नीट्यूड में एक बार विश्वास रखते हैं मैग्नीट्यूड कितना आएगा, तो ये वाली चीज़ यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करो, जल्दी से लिखो, बड़ी सिंपल चीज़ है, इसमें कोई ज़्यादा एक्सप्लेन करने का स्कोप भी नहीं है और करना भी नहीं चाहिए। क्या है कि ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया ना तो बच्चा बड़ा ज़्यादा स्पून फीडिंग की आदत रख लेता है। अगर आप यहाँ पे तो दो तीन विशेष पॉइंट है, वो क्या है बेटा कि एक तो ये जो फोर्स है कौन लगा रहा है, ये नेगेटिव प्लेट पे फोर्स लगा रहा है पॉजिटिव प्लेट, ठीक है। पूरी पॉजिटिव प्लेट का यहाँ पे कितना इफेक्ट है, पॉजिटिव का ही, टोटल नहीं लेंगे बेटा। टोटल क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि नेगेटिव का खुद नेगेटिव पे थोड़ी फोर्स लगेगा, कोई चार्ज के अपने ऊपर ही फोर्स लगा सकता है, ऐसे कैसे हो सकता है, ठीक है। हमने पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे क्या इलेक्ट्रिक फील्ड है वो निकाला, ठीक है, और उससे आपने माइनस क्यू को मल्टीप्लाई नहीं किया, क्योंकि आपको माइनस क्यू से तो नेगेटिव वैल्यू मिलेगी, डायरेक्शन मिलेगा। आपने मैग्नीट्यूड के लिए प्लस क्यू से ही मल्टीप्लाई उसको किया। भाई हमें ये पता है कि ये नेगेटिव क्यू पे फोर्स है, ऐसे है, और ये हमें पता है कि पॉजिटिव क्यू पे भी यही फोर्स है इस डायरेक्शन में, मतलब पॉजिटिव प्लेट पे भी इतना ही फोर्स लग रहा है, action reaction, but opposite direction में है वो। ये बात आपको समझ में आ गई है। तो ये है force on the plate of the capacitor का एक्सप्रेशन। क्या एक्सप्रेशन है जी, Q square by two A epsilon naught, ठीक है। कैसे आया, एक छोटा सा मेथड मैंने आपको बताया, उससे आया। उसको इनफैक्ट इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं आप ना, इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। Make a note of this second form also, जिसमें अगर हम सिग्मा की फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं तो क्यू को एक्चुअली सिग्मा बाय ए लिख दो बच्चों, क्यू को सॉरी सिग्मा इंटू ए लिख दो, क्यू को सिग्मा ए लिख देंगे तो सिग्मा स्क्वायर आ जाएगा, तो एक ए नीचे है, एक ए स्क्वायर ऊपर आ जाएगा तो sigma square by two epsilon naught A आ जाएगा। समझ में आ रहा है? फोर्स इक्वल टू ये आ गया आपके पास, Q equal to sigma A रखने से। एक और वेरिएशन इसमें क्या बन रहा है, एक और वेरिएशन इसमें ये बन रहा है कि जब आप फोर्स बाय एरिया करोगे, फोर्स बाय एरिया एक टर्म होती है जो कि होती है प्रेशर, है ना। हम अगर फोर्स बाय एरिया कर रहे हैं, एक तरह से हम एक प्रेशर निकाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक का फोर्स है, ये ये जो फोर्स है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का फोर्स है बेटा। तो ये फोर्स बाय एरिया जो कि sigma square by two epsilon naught है, इसको अपन एक कंसेप्ट बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, क्योंकि this is electrostatic force per unit area, है ना। इस पे जो फोर्स लग रहा है पर यूनिट एरिया कितना लग रहा है, तो सिंपल सी बात है, यहाँ फोर्स दिख रहा है, यहाँ एरिया दिख रहा है, एफ बाई ए कर देंगे तो sigma square by two epsilon naught. इसको D F by D A ऐसे भी करेंगे अपन। देखना यहाँ पे अगर एक छोटा सा एरिया लिया मैंने डी ए, इस नेगेटिव प्लेट पे अगर मैंने एक छोटा सा एरिया डी ए लिया है तो उस पर जो फोर्स लग रहा है डी एफ, ठीक है, उस डी एफ को मैं कैसे लिखूंगा, D F is equal to sigma square by two epsilon naught D A, ठीक है बेटा। तो ये D F by D A sigma square by two epsilon naught, ये हो जाता है एक प्रेशर, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। ये अपना एक कंसेप्ट है, हो सकता है जिसपे कुछ प्रैक्टिस करेंगे अपन लेटर जेपीपीज में। इसको लिख लेना, एक बार लिख लेंगे तो फिर आपको ये फंडा याद भी रहेगा और इसको अप्लाई भी कर पाएंगे। ये क्या, ये क्लियर है ना? फोर्स कैसे निकाला, फील्ड इंटू चार्ज, फोर्स से ही अपन ने फोर्स का एक और वेरिएशन निकाल दिया क्यू की टर्म्स में और सिग्मा की टर्म्स में। फोर्स बाय एरिया को अपन ने ये एक चीज़ बोल के एक बार के लिए सेव कर लिया, राइट क्लिक सेव। फिर अगर हम इस चीज़ पे एनर्जी, क्योंकि एनर्जी निकालने के लिए फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी बच्चों, है ना, इन दोनों के बीच में कितनी एनर्जी है, तो मेन मुद्दे की बात एक्चुअली आज की इस क्लास में हम करने वाले हैं कि हमने लास्ट लेक्चर में बात करी थी प्लस क्यू माइनस क्यू की वजह से यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में एक एनर्जी स्टोर्ड है। तो that is the main thing जो कि अपने को आज डिस्कस करनी है बच्चों, ठीक है। आफ्टर डूइंग ऑल दिस हम लोग फाइनली अराइव कर सकते हैं energy stored in the capacitor वाले कंसेप्ट पे। काफ़ी एक रिच कंसेप्ट है, काफ़ी सिंपल भी है, बट काफ़ी मतलब यू नो लुभावना सा रिच कंसेप्ट है जिस पे बेस्ड बड़े क्वेश्चन बन सकते हैं बच्चों, है ना। कुछ क्वेश्चन अपन करेंगे, कुछ अच्छे क्वेश्चन करेंगे। तो यहाँ पे एक हेडिंग बनाना, energy stored in the capacitor. Capacitor का जो मेन यूज होता है वो होता है एनर्जी स्टोर करना। हाँ, चार्ज स्टोर करना भी यूज होता है उसका, भाई इस पे और इस पे चार्ज बने रहते हैं लंबे समय तक, प्लस क्यू माइनस क्यू मैंने बताया था कि लाइट जाने के बाद भी, स्विच वगैरह प्लग निकालने के बाद भी आप लोग उस पर चार्ज स्टोर करा हुआ रख सकते हो, ऐसा है capacitor का अरेंजमेंट। बट मेन इसका यूज क्या है, एनर्जी स्टोर करना, ठीक है बच्चों। तो कहाँ होती है, कैसे, किस फॉर्म में होती है एनर्जी, वो आज अभी अपन देख रहे हैं। तो यहाँ देखना एक बार, प्लस क्यू माइनस क्यू आपने दिया, आपने एक वही एक सेटअप में प्लस क्यू और माइनस क्यू पैरेलल प्लेट ही मान लेते हैं, but this will be true for everything, spherical, cylindrical सभी के लिए ट्रू होगा, ऐसी बात नहीं है कि किसी के लिए ट्रू है। एक जनरल चीज़ें निकालेंगे अल्टीमेटली। बट हाँ, अभी के लिए प्लस क्यू माइनस क्यू एक पैरेलल प्लेट को दिया है आपने, और अपने को पता है कि नेगेटिव प्लेट पे एक फोर्स लग रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का। जो नेगेटिव प्लेट पे फोर्स लग रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का जी, उसकी वैल्यू है Q square by two A epsilon naught, है ना। वी नो दिस ऑलरेडी। चलिए ठीक है, ये अगर फोर्स आपको लग रहा है तो मैं एक डी एक्स डिस्प्लेसमेंट इस प्लेट का क्रिएट करता हूँ, है ना, एक राइट डायरेक्शन में एक डी एक्स डिस्प्लेसमेंट क्रिएट करते हैं। चलो, तो क्या उस प्रोसेस में एक वर्क डन करना पड़ेगा आपको? इनफैक्ट क्या आपको ये डिस्प्लेसमेंट क्रिएट करने के लिए खुद एक फोर्स लगाना पड़ेगा, या मैं बोल सकता हूँ वो एक एक्सटर्नल फोर्स होना चाहिए जो कि इस डायरेक्शन में हो। बच्चों याद करो, अगर इस फोर्स को आप ऐसे लगा रहे हो कि हर एक पॉइंट पे इक्विलिब्रियम बना पड़ा है, हर एक पॉइंट पे इक्विलिब्रियम बना पड़ा है, मतलब कि एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू के, है ना, इक्वल है, दोनों के मैग्नीट्यूड इक्वल है, डायरेक्शन ऑब्वियसली ऑपोजिट है, but this is the force due to electrostatic and this will in fact be equal to, आप भी लिखो इसको, डायग्राम बनाओ, ये भी इक्वल होना चाहिए इससे एक्सटर्नल फोर्स। क्यों भाई ऐसा क्यों होना चाहिए? For equilibrium at every stage. कौन सा इक्विलिब्रियम? फोर्स वाला, net force equal to zero वाला equilibrium. For equilibrium at every stage. कौन सा स्टेज? कि भाई हर <laughs> मोशन के दौरान हर एक पॉइंट पे, हर एक स्टेज पे इक्विलिब्रियम बना हुआ है, यानी कि स्लो मोशन हो रहा है, स्लोली मूव कर रहे हैं हम।
in the slowly moving of plate, ठीक है, तो प्लेट को बड़ा स्लो मूव कर रहे हैं, ऐसा मूव कर रहे हैं कि भाई उसकी काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ रही है, वो स्लो धीरे धीरे सरक रहा है राइट साइड में। तो क्या उस केस में मैं बोल सकता हूँ स्लो मोशन में change in potential energy of the system which is negative of the work done by the electrostatic force is equal to positive of the work done by the external force. ये भी सीखा है जो बच्चे अपने साथ शुरू से हैं, जिंदा हैं, कैसे हो, बढ़िया, ठीक है जी, अभी तक हो ना जिंदा, ऐसा तो नहीं कहीं इधर उधर निपट गए हो, खुदा ना करे ऐसा हो आपके साथ। तो चलिए D U is equal to ये पूरी चीज़ लिखी है आपने, और इस केस में D U is equal to मैं सिर्फ work done by external force ले रहा हूँ बच्चों। एक्सटर्नल फोर्स ऐसा लग रहा है, इसका डिस्प्लेसमेंट ऐसे है, एक्सटर्नल फोर्स ऐसे लग रहा है, इसका डिस्प्लेसमेंट ऐसा है, तो क्या work done by the external force plus positive ही होगा। ये देखो ये वाला चीज़ लिखा अपन ने, work done by the external force is positive value and it is this much in the magnitude. Let's, let's write it down, q square by 2a epsilon naught into dx, और इसे चलो इंटीग्रेट करें, है ना, अपना फेवरेट टाइम पास क्या लाइफ में, चलो इंटीग्रेट करें, कुछ तो बना बना के उसको इंटीग्रेट करते रहते दिन भर, ये अपनी लाइफ चल रही है, ये इंजीनियरिंग है। This is the rest of your life also in case you plan to stick in engineering. कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर क्या हम लोग ये, ये जो चीज़ें हैं, ये जो हम सीखते हैं इंटीग्रेशन वगैरह, क्या ये हमारी रियल लाइफ में एक्चुअली काम आएंगी? क्या हम मतलब बाहर जब मार्केट में जाएंगे, जो चीज़ें खरीदेंगे, सब्जी खरीदेंगे, उसमें ये <laughs> कभी काम आएगा? ये क्यों पढ़ रहे हैं हम? तो ठीक है, अगर लाइफ लॉन्ग सब्जी ही बेचना है तो मत पढ़ो। लाइफ लॉन्ग अगर सज-, मार्केट में जाके चीज़ें ही खरीदनी है ना, तो मत पढ़ो। बट यार बाकी की बातें जो भी तुम्हारे दिम, दिम, दिमाग में है, दिल में है, यार कभी स्टार्टअप करना है, कभी ऐसी कोई you know चीज़ करनी है जिससे इवन पैसा भी अगर आपका गोल है, बुरी बात नहीं है। If your aim is to earn money in life, that is also one goal, है ना। मेरा पर्सनली तो वो गोल नहीं, मेरा ये कि मन की शांति और यस कुछ अच्छा काम कर जाएं, ऐसा कि भाई लोगों को याद भी रहें थोड़ा बहुत अपनी कैपेसिटी में। बहुत ऐसा बड़ा ख्वाब भी नहीं है कि भाई बड़े लेवल पे एकदम बिल गेट्स जैसे अगर बहुत पैसा होगा तो कर भी पाएंगे, देखो, पर ठीक है फिलहाल जो हमारी कैपेसिटी में वैसा हम कर पाएंगे। और ऐसा किसी का कोई भी गोल है, कुछ गोल होते हैं कि असीमित ज्ञान प्राप्त कर लेना जीवन में, बस ज्ञान के लिए सब कुछ करना। किसी का फैमिली प्रायोरिटी हो सकता है, नहीं मेरी फैमिली के लिए मैं बहुत कुछ करूं ना, ऐसे अलग-अलग आपके भी गोल होंगे। तो जो भी गोल है बेटा उसको बेस्ट लेवल पे अचीव करने के लिए पढ़ाई is the most efficient way, most efficient. माना कुछ और भी तरीके हो सकते हैं, जैसे हो सकता है कि आपको जीवन भर पर्यंत बड़ा कठिन परिश्रम करना पड़े, ठीक है, और वो परिश्रम हो फिजिकल फॉर्म में भी। इसको लिखते रहो मीनवाइल आप लोग। इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक करेंगे बताओ मुझे, ठीक है, आपका समय वेस्ट नहीं करूँगा। बट मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर आप लोग जीवन पर्यंत एक कठिन परिश्रम करना चाह रहे हैं बिना पढ़ाई किए, तो मेरे, मेरी ये राय है कि फिर आपको फिजिकली बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा बेटा। और एक एज सोचना मतलब चालीस पचास के बाद तो जब आप फिजिकली उतना कर भी नहीं पाओगे तब भी करना पड़ेगा। तो यार उससे अच्छा है कि आप ज्ञान की शरण में आ जाएं। चीज़ें जब ज्ञान के द्वारा की जाती है तो काफ़ी आसान हो जाती है। कई बार बोलते हैं ना smart work, <laughs> what is that smart work? That hard work भी कर सकते थे लेकिन स्मार्टली अगर कर लिया है तो उतना ही इनफैक्ट बेटर इफेक्ट हुआ, कम समय में उतना ज़्यादा अच्छा काम हो गया, लेकिन समझदारी से किया। ये है बेटा। और आगे आने वाला युग तो टेक्नोलॉजिकल है, कई चीज़ें वो तो आप लोग सिर्फ दिमाग से कर पाएंगे। तो ये बातें सोच लेना, ज़िंदगी में आए हो तो जीना ही पड़ेगा <laughs> और पढ़ना भी पड़ेगा। मन में जो आए हो जीना ही पड़ेगा। ऐसा एक ओल्ड सॉन्ग है यार, बड़ा ही मतलब इरिटेटिंग सा, बट सच्चाई लिखी उसमें। मैं कभी-कभी मीम के फॉर्म्स में उसको सुना देता हूँ बच्चों को। तो ये यू हो गया बच्चों, आपको यू का वैल्यू जो आया है वो थोड़ा सा अलग तरह से लिखना पड़ेगा। आप देखना यहाँ पे आप लोग जो इंटीग्रेशन कर रहे हैं वो जीरो से डी क्यों कर रहे हैं ना, ये वाला पॉइंट आप लोग को दिमाग में आया होगा सर हम जो इंटीग्रेशन कर रहे हैं वो जीरो से डी क्यों कर रहे हैं बेटा, क्योंकि Q square by two epsilon naught, एक तो ये कॉमन पार्ट है, ये तो कॉमन कांस्टेंट पार्ट है ना, उसको इंटीग्रेशन से बाहर क्यों रखा है, समझ में आ रहा है? Two A epsilon naught everything, even Q is the common part, but d x को आप जीरो से डी इंटीग्रेट कर रहे हैं तो देखना इनिशियली इस पूरे प्लेट के बीच में कोई सेपरेशन नहीं था मानो, और आप वो फोर्स लगा के, आप वो एक्सटर्नल फोर्स लगा के एक इस डायरेक्शन में डी डिस्टेंस क्रिएट कर रहे हो, यहां से यहां तक वो डी डिस्टेंस क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। शुरू में कुछ नहीं था, बट ये डी डिस्टेंस पे दोनों प्लेट्स को लेके आने में, इन दोनों को डी डिस्टेंस पे लेके आने में कितना वर्क करना पड़ा, जो भी वर्क करना पड़ा, क्या वो पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो गया, क्या वो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी ही है, भाई वो कौन सी पोटेंशियल एनर्जी है बच्चों? देखो ना यहाँ पे, जब स्प्रिंग फोर्स के अगेंस्ट वर्क करते थे तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी होती थी, जब ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क करते हैं किसी चीज को उठाते हैं अपन, उस केस में वो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है। तो यहाँ पे भी इन दोनों के अट्रैक्शन के विपरीत है ना बच्चों, एक पॉइंट पे अपन ने सीखा था plus Q minus Q attract कर रहे हैं, उस सिस्टम का एनर्जी निकालो, ठीक है। तो यहाँ पे भी वैसे ही कुछ हो रहा है कि इस पैरेलल प्लेट capacitor को एक डिस्टेंस पे मेंटेन करने के लिए, और मेंटेन कब करेंगे, जब आप जीरो से उस डिस्टेंस पे आएंगे, है ना बच्चा। तो जीरो से उस डिस्टेंस पे आप आ गए और उस पूरे प्रोसेस में जो भी एक्सटर्नल वर्क करा है आपने, वो एक electrostatic energy, energy stored in the capacitor बोल देते हैं उसको, उस फॉर्म में स्टोर हो गया। वाह वाह क्या बात है, उसको लिखो एक बार।
इसको एक बार ऐसे लिखो और फिर मुझे बताओ कि यहाँ पे क्या एक मैनिपुलेशन कर सकते हैं, हाथ की सफाई क्या कर सकते हैं कि इस पूरी चीज को आप सी लिख सकते हो, इस पूरी चीज को आप देखना सी लिख सकते हो। कौन सा C? C for capacitance, C for corona नहीं, C for capacitance, C for consistency लाओ, सी फॉर कोरोना का भगाओ। ये लिख दिया आपने, ठीक है बच्चा। ये एक महत्वपूर्ण फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को आप दिमाग में ध्यान में रखो। ये दो प्लेट्स हैं जिन पे क्यू चार्ज है, क्यू चार्ज है, उस सेटअप का सी कैपेसिटेंस है, चाहे वो प्लेट्स अब पैरेलल प्लेट ना हो बच्चों, स्फेरिकल हो, सिलेंड्रिकल हो, तब भी क्यू क्यू अगर उन पे चार्ज है प्लस क्यू माइनस क्यू, उस सिस्टम की कैपेसिटेंस पता है अपने को, अभी निकाली। यू निकाल सकते हो, Q square by two epsilon naught के यू निकाल सकते हो, बहुत बढ़िया। तो यार ये एक फॉर्मूला हो गया जो कि आप लोग को energy stored in the capacitor, energy जो कि आपने एक्सटर्नल फोर्स लगा के किया है ना, इस तरह से है। तो मुझे ये बताना कि इसको और किसी फॉर्म में लिख सकते हैं क्या। Look at this question number two. नहीं, ये फॉर्मूला आप लोगों ने लिख लिया होगा आई एम श्योर। ये वाले पार्ट को मैंने बस सी लिखा है यहाँ पे, देखो ये क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ और डाउट भी अगर किसी को किसी पॉइंट पे यहाँ पे तो लिख दे। आदित्य वर्मा बेटा स्पैम करने से नहीं चलेगा, और लाइव चैट तो देखा ही मत करो। आप लोग को एक राय पहले मैंने आपको दे रखी है कि लाइव चैट मत देखा करो बेटा, आपका बेस्ट कंटेंट यहाँ चल रहा है, आप लोग लाइव चैट में देखते रहते हो क्योंकि वहाँ मसाला होता है, वो मत किया करें, ठीक है। आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो देखना, electrostatic potential energy of a charged conductor of charge Q potential V is given by, देखो यही चीज को आप एक्चुअली कन्वर्ट कर सकते हो, यही फॉर्मूले को आप इस फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये एक बड़ी ही अलग बात है जो मैं कह रहा हूँ यहाँ पे, एक नोटिस करने वाली बात है बेटा। Q square by two C जो फॉर्मूला आपने निकाला है तो actually one by two Q C भी लिख सकते हो। यहाँ देखो इन दोनों को आप क्या लिख सकते हो, क्या आपने कहीं पे Q by C equal to V लिखना सीखा है ना कैपेसिटेंस की डेफिनेशन में? कैपेसिटेंस की डेफिनेशन या तो लगा दो या फिर Q equal to C V जो अपन ने सीखा था उससे अपन ये लिख सकते हैं और ये बना सकते हैं। इसके अलावा एक और स्विच है जो कि आपको याद रखना पड़ेगा ना, इसकी ये फॉर्म, ये फॉर्म, ये फॉर्म ज़्यादा यूज होगी। Half C V square is one more form of energy जो ज़्यादा यूज होगी। कैसे यहाँ पे देखना, Q equal to C V लिख दो ना भाई, Q equal to C V is the main thing है ना। फिर वी को आप Q बाई सी लिख रहे हो, यहाँ पे देखो ना Q बाई सी को मैं क्या लिख रहा हूँ, वी लिख रहा हूँ। कई बार मैं बहुत ध्यान से पढ़ाता हूँ फिर भी कुछ बच्चे यार बार बार लिख देते हैं कि सर फिर से बताओ, फिर से बताओ, मतलब यार तुम लोग ध्यान नहीं दे रहे हो। ऐसे एक दो बच्चे हालांकि, बट यार ध्यान देने की काम तो आपकी है ना, मैं तो पढ़ा रहा हूँ, ध्यान क्यों नहीं दे रहे हो तुम? लाइव चैट में ज़्यादा ध्यान देते हो, लाइव चैट को बंद कर दिया करो। Q equal to C V वो अगर आप रख देते हो तो यू की वैल्यू क्या हो जाती है, है ना। Q equal to C V देख लो, थर्ड फॉर्म भी है, और तीनों को लिख लेना, तीनों को एक साथ लिख लेना। ये U is equal to C V का whole square by two C, क्योंकि Q equal to C V लिखा है अपन ने। सी वी का होल स्क्वायर में आपका क्या आ जाएगा, C square V square by two C, एक सी कैंसिल होके आपको ये फॉर्म भी मिल जाएगी। तो this is the formula of energy stored in the capacitor in all three forms, in all of its three forms, जिसमें ये क्वेश्चन एक्चुअली, ये फॉर्मूला एक्चुअली पूछा जाता है, ठीक है। कभी देखना क्वेश्चन में सी दिया होगा बेटा, कभी क्वेश्चन में वी दिया होगा, कभी क्वेश्चन में सी दे दिया है, वी दे दिया है, इस तरह बैटरी का पोटेंशियल दे देंगे वहां पे, तो आप हाफ सी वी स्क्वायर लगाओगे। कभी आपको चार्ज दे दिया है और कैपेसिटेंस दे दिया है तो आप Q square by two C भी लगाओगे। कभी आपको चार्ज और पोटेंशियल दे रखा है इस क्वेश्चन की तरह, तब आप one by two Q V बोल दोगे। तो इस तरह आपको इस क्वेश्चन की, इस फॉर्मूले की एप्लीकेशन करनी है। Is that clear? Is that clear? यार मैं यहाँ पे ना एकदम बहुत बेसिक चीज़ बता रहा हूँ, मुझे थोड़ा सा अविश्वास ही हो रहा है कि कुछ एक जो, एक जो बच्चा बीच में स्पैम कर रहा था, अजय नाम था क्या था, उसको समझ नहीं आ रहा है। ये तो मतलब बड़ा ही अलग ही हो गया है यार। इतनी बेसिक चीज़ मैं जो बता रहा हूँ, फिर मैं जब एक बढ़िया एडवांस लेवल की चीज़ पे आने की कोशिश करता हूँ तो मुझे थोड़ा ऐसा लगता है यार फिर कैसे होगा बेटा, फिर हम कैसे करेंगे। ये तो मैं बेसिक सी चीज़ बता रहा हूँ। आज तो बेसिक लेक्चर है या लेक्चर टू ऑफ capacitor है, उतना लेवल पे अभी तक पहुँचे ही नहीं अपन। एक दो लेक्चर में पहुँच जाएंगे, फिर मुझे थोड़ा वहाँ पे लगेगा यार मैं बताऊँ कि नहीं बताऊँ, यहाँ पे तो एकदम से बच्चे ये डाल देंगे कि यार समझ नहीं आ रहा है। और वैसे वो एक दो बच्चे ही होते हैं, हज़ार में से एक दो बच्चे ही नहीं समझ पा रहे हैं, तो आई थिंक अपन नाइन नाइन्टी एट बच्चों का थोड़ी ना वो करेंगे नुकसान। <laughs> तो मैं तो पढ़ा दूंगा बेटा, ठीक है। फिर आपको अगर कुछ जो चीज़ नहीं समझ में आती, जेन्युइनली मैं वो दो बच्चों के लिए भी, आ, सोच के बोल रहा हूँ, या नहीं समझ में आती तो दोबारा देख लेना, तिबारा देख लेना, बट इससे और बेटर तो नहीं हो पाएगा, ठीक है बेटा। आप अपने एंड पे थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा दोगे तो बेटर हो जाएगा मे बी। चलो यार यहाँ देखो ना, कैपेसिटेंस दे रखी है और वी दे रखा है, जैसे ना वी और सी वाली फॉर्म कौन सी है, half C V square, mostly यही फॉर्म होती है ना, बट इसके अलावा क्यू वाली फॉर्म भी ध्यान में रखना, ओके, उन पे भी बेस्ड आ सकता है। और हाफ सी वी स्क्वायर आप कर लो, उससे क्या आ रहा है आंसर, यू का है ना, ये एनर्जी स्टोर्ड है तो जूल में होगी इसकी यूनिट, यूनिट भी देख रहे हो आप जूल में है। हाफ सी वी स्क्वायर करने का क्या फॉर्मूला आ रहा है, one by two into one by two into सौ का भी स्क्वायर कर रहे हो ना आप, तो सौ बटे चार कितना हो गया पच्चीस, और पच्चीस इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। माइक्रो भी तो है, माइक्रो भी तो है, ten to the power minus six भी करना है बेटा, ठीक है। तो वो ten to the power minus six भी करना है आपको, और वो two point five into ten to the power minus three हो जाता है। Am I right? Is that clear? D कौन लिख रहा है? डी वालों क्या चल रहा है? हाफ सी वी स्क्वायर में भी गलत कर रहे हो तुम, ठीक है। एक दो बच्चे डी लिख रहे थे। फोर्थ क्वेश्चन देखो यार, ये क्वेश्चन आप लोग देखो, थोड़ा ट्राई करो, पढ़ो, साथ में पढ़ते हैं। चलो, a parallel plate capacitor having a Q charge on it, plate area A, D is the separation between the plates. One of the plates is pulled and making the final separation of 2D. ठीक है, डायग्राम बना लो इसका, तो इनफैक्ट थोड़ा डायग्राम बनाओगे तो ज़्यादा समझ में आ जाएगा। ये अगर आपका एक पैरेलल प्लेट capacitor है जिसका प्लेट एरिया ए है, इस पर क्यू चार्ज भी दे दिया आपने, पॉजिटिव प्लेट पे प्लस क्यू और नेगेटिव प्लेट पे आपने माइनस क्यू भी दे दिया है। चलो ठीक है, फिर आपने क्या बोला है कि if one of the plates is pulled out to make the final separation 2D, है ना, ये डी था और ये 2D हो गया है। उस केस में what is the work done in the process, इस प्रोसेस में कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन करना पड़ा आपको ये लिखना है। कई बच्चे बी लिख रहे हैं, ठीक है, कई बच्चे सी भी लिख रहे हैं, और कोई है क्या? ए वाले नहीं है यहाँ पे? ए वालों कहाँ गए तुम? सर ये तो डायमेंशनली इनकरेक्ट है। वेरी गुड, बड़े समझदार बच्चे हैं अपने। डी तो हो ही नहीं सकता सर, <laughs> कैलकुलेट तो कर सकते हैं। वेरी गुड। बट देखो यार, ये जो बी और सी में लड़ाई चल रही है उसकी वजह है कि बी में ये दे रखा है और बी गलत है एक्चुअली, है ना। ध्यान देना यहाँ पे टू डी जो फाइनल सेपरेशन है उस पे आ रहे हैं आप फ्रॉम डी। यार यहाँ पे ऑलरेडी डी सेपरेशन था, ध्यान देना, ठीक है। और अब आप डी डिस्टेंस और इसको मूव करने पे फाइनल सेपरेशन टू डी कर दोगे, समझ में आ रहा है? इसका मतलब ये नहीं कि टू डी से आप मल्टीप्लाई कर दोगे। अब ध्यान देना, बड़ा आसान है। आप कितना एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे थे इस प्रोसेस को करने के लिए, आप क्या फोर्स बिटवीन द प्लेट्स निकाले थे, दोनों के बीच में अट्रैक्शन है तो ये अट्रैक्शन है। तो यार जब फोर्स कांस्टेंट है और डिस्टेंस जो डी मूव कर रहे हो आप, क्योंकि ऑलरेडी डी था और डी से आपको pull to make do D two D करना है, कितना डिस्प्लेसमेंट किया आपने डी का, force into displacement work done क्या हो गया, एफ इंटू डी। भैया एफ इंटू डी करना है आपको, तो सिर्फ Q square by two epsilon naught D करना है आपको, ठीक है। Method number one, method number one C answer है ऑब्वियसली। बट एक और मेथड भी देखो कि अगर आपने वर्क किया है तो क्या सिस्टम का एनर्जी चेंज हो गया होगा बेटा। आपने अगर एक वर्क किया है तो क्या सिस्टम में change in potential energy is same as the work done? बिल्कुल, एक्सटर्नल फोर्स का वर्क डन और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी तो सेम है। तो टू डी पे पोटेंशियल एनर्जी कितना है, डी पे पोटेंशियल एनर्जी कितना है, टू डी पे कितना होगा, कौन सा फॉर्मूला लगा है, क्यू दे रखा है क्वेश्चन में, क्यू दे रखा है क्वेश्चन में, तो क्यू स्क्वायर बाय सी वाला फॉर्मूला लगा सकता हूं मैं, यहाँ देखना, Q square by two C at two D ना, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, यहाँ पे जगह भी नहीं है, इतना स्पून फीडिंग नहीं कर सकता मेरे भाई, इतना अगर मैं करूँगा तो jee main भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो थोड़ा सा मुझे अपने लेवल पे भी चीज़ें करने दो। ए एप्सिलॉन नॉट बाय, जब टू डी सेपरेशन है तो Q square by two C लगा रहा हूँ मैं, है ना। यू का कौन सा फार्मूला लगा रहा हूँ मैं, क्योंकि क्वेश्चन की डिमांड क्या है कि आपको क्यू दे रखा है, सी दे रखा है, वी तो दे ही नहीं रखा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर फोर में वी दे रखा है क्या कहीं, देखो क्यू दे रखा है, ए डी वगैरह दे रखा है, तो सी निकाल सकते हैं अपन। Q square by two C लिख रहा हूँ मैं, minus Q square by two A epsilon naught by D था शुरू में। बताओ इन दोनों का डिफरेंस क्या आ जाएगा, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस ये वाला आ जाएगा। तो या तो ऐसे करो या ऐसे कर लो, है ना। ये I think ज़्यादा आसान क्यों है, क्योंकि आपको अब फोर्स का एक्सप्रेशन पता है। Once you know the basics then work done निकालना मस्का है। Once you know the main concept, work done निकालना मस्का है। But one year when you are doing तुक्केबाजी कि हाँ टू डी होगा, टू डी होगा, बेटा तू सही नहीं कर रहा, गलत कर रहा है, कुछ तो गलत कर रहा है। Concept is the king, concept को ध्यान में रखो। कंसेप्ट क्या है, पोटेंशियल एनर्जी का आया कहाँ से है, फोर्स के एक्सप्रेशन से। I think concept takes every edge in life whenever you have any problem. Concept is the our, है ना, concept is the main king. तो hashtag concept is the king से शेयर हो जाना चाहिए बच्चों। <laughs> आज का हैशटैग है hashtag concept is the king. एक छोटी सी चीज़ और पढ़ा रहा हूँ तो उसको देख ही लो। यहाँ पे energy density छोटी सी चीज़ है ना, energy density in electric field मतलब क्या है भाई, energy density वर्ड पे गौर करें, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम की हम बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस क्यू माइनस क्यू, वही D separation, A area of the plate ना, सिचुएशन आपको पता ही है। अब यहाँ देखो यार, ये जो एनर्जी स्टोर्ड है ये हम बोल रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में स्टोर्ड है। एक पॉइंट पे बोले थे, इनफैक्ट लेक्चर वन में बोल रहे थे हम, यार ये जो एनर्जी स्टोर्ड होगी ना इस सिचुएशन में, कौन सी एनर्जी अभी निकाले अपन, चलो निकाले, क्या निकाले, ये जो एनर्जी हम निकाले, ये निकाले Q square by two A epsilon naught by D. Q square by two C को मैंने ऐसे लिख दिया है, तो लिख दूं क्या, चल डायरेक्टली लिख दूं Q square by two C या Q square by two into A epsilon naught by D, ठीक है। तो ये है total energy stored in this region. आप इस बात को थोड़ा सा समझें, है ना, एक छोटी सी बात और है, छोटा सा डेरिवेशन ही है बट बड़े काम का है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि एनर्जी यहाँ पे पूरे पैरेलल प्लेट में स्टोर्ड तो है, बट किस फॉर्म में है। आपने ये जो वर्क किया है बेटा, इसको खींच के जो वर्क किया है वो एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर्ड हो रहा है, हम कह रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी है। चलो माना इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी है, आप यहाँ पे जो फोर्स लगा के वर्क कर रहे हो वो असल में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के अगेंस्ट हो रहा है वर्क।
जब आप स्प्रिंग पे फोर्स लगा के वर्क कर रहे हो तो वो स्प्रिंग फोर्स के अगेंस्ट वर्क कर रहे हो, स्प्रिंग को खींच रहे हो, तो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है। तो यहाँ पे भी अपन वर्क तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट कर रहे हैं, लेकिन वो एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर हो रही है, तो that is the beautiful idea. वो एक बड़ा ही बेहतरीन आइडिया है कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में स्टोर हो रही है, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड जितना बड़े एरिया में, जितने बड़े वॉल्यूम में है इनफैक्ट, उतनी ज़्यादा उसकी एनर्जी है। energy density यानी कि एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम निकालने के लिए देखना हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले में थोड़ा सा एक ट्विस्ट डालेंगे। इस फॉर्मूले में अगर मैं यहाँ पे Q की बजाय सिग्मा की टर्म्स में लिख दूं इसको, सिग्मा इंटू ए लिखा है मैंने, ये चलेगा क्या? आप लोग भी लिखना है यहाँ पे। ये D को अपन ने यहाँ पे लिख लिया है, और मैंने यहाँ पे क्या किया है जानबूझ के बच्चा कि Q is equal to sigma A एक वेरिएशन जो है वो इंट्रोड्यूस किया है। Q equal to sigma A या sigma equal to Q by A, सभी को पता है, तो आई थिंक ये बात क्लियर हो गई है। तो ये जो U की वैल्यू आ रही है, ये U की वैल्यू को अब देखना और कैसे लिखा जा सकता है, sigma square by two epsilon naught, और यहाँ पे एक A यहाँ पे एक कैंसिल हो जाएगा ना, एक A न्यूमरेटर में और एक D तो न्यूमरेटर में पहले से ही है, ये बच जाएगा। ये क्लियर है, देख लेना एक बार यहाँ पे, ये क्लियर है सभी को, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि sigma square by epsilon naught में भी एक चीज करते हैं। क्या आपको इस रीजन में, क्या आपको इस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू पता है बेटा? देख लेना इसको। क्या इस पूरे रीजन में, अब देखना यार ध्यान से, दूसरी बार तीसरी बार बता रहा हूँ शायद ये, कि नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों की वजह से sigma by two epsilon naught होगा, है ना। मतलब कल किया था अपन ने, कल डिटेल में किया था, यहाँ पे नेगेटिव की वजह से पॉजिटिव की वजह से दोनों सेम डायरेक्शन में होगा। देखो ना, पॉजिटिव की वजह से रिपल्शन, नेगेटिव की वजह से अट्रैक्शन, पॉजिटिव की वजह से ई प्लस और नेगेटिव की वजह से ई माइनस भी दोनों सेम डायरेक्शन में है। तो दोनों का इंडिविजुअली कितना है, इसका अगर सिग्मा ले रहे हैं अपन तो sigma by two epsilon naught and इसका भी sigma by two epsilon naught. तो बच्चों आपको याद होगा कि sigma by epsilon naught is the value of the electric field between the parallel plate capacitors. हाँ, इसी को अपन ने Q by A epsilon naught लिखा था, वो अलग बात है ना। इसी को अपन ने Q by A epsilon naught लिखा था दोनों की वजह से, एक की वजह से अपन ने लिखा था Q by two A epsilon naught, जब इसका इस पे फोर्स निकाल रहे थे तो एक की वजह से ले रहे थे, लेकिन दोनों की वजह से कितना होगा, डबल हो जाएगा उसका। तो वहां पे अगर मैं sigma square by epsilon naught square को ई लिखना चाहूँ, ठीक है, यहाँ पे भी जगह है अपने पास, तो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे ले लूँ या यहीं लिख दें। मैं यहाँ पे ये एक चीज़ कर रहा हूँ बच्चों, देखना क्या कर सकते हैं, क्या आप लोग की अनुमति है जो मैं कर रहा हूँ उसको लिखने में। और अगर मैं ऐसे लिख रहा हूँ तो sigma square by epsilon square को मैं finally one by two E square लिखना चाह रहा हूँ, ठीक है जी, एप्सिलॉन नॉट बी और ए डी बी। चलो ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो मैंने लिखी है एक बार आप भी लिख लें, कहीं पे कोई दिक्कत आ रही तो बता दें, आनी नहीं चाहिए क्योंकि ये सारी चीज़ें एक साथ अपन कर चुके हैं। आ, ये अभी डिराइव किया है तो यहाँ से ये चीज़, ये डी ऊपर फेंक दिया और क्यू को सिग्मा ए लिख दिया, एक ए बच गया न्यूमरेटर में, ए डी को साथ में लिख दो, ए डी असल में वॉल्यूम हो जाएगा ना, area into distance between the plates volume हो जाएगा। तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम निकालने की कोशिश कर रहे हैं, energy density माने एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम निकालने की कोशिश कर रहे हैं, और उसी में एक और ट्विस्ट क्या डाला अपन ने, सिग्मा कर दिया है। तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट तो ई होता है, और sigma square by epsilon naught ला, लाने के लिए यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ देखो ना, ये चीज़ और ये चीज़ सेम है कि नहीं है, एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया है। और इस और ये पूरी चीज़ बड़े काम की चीज़ है, है ना। अगर आप सोच रहे हो ये एवी है कुछ नहीं यार, ये बड़े काम की चीज़ है बेटा, ठीक है। अरे यार कहीं पे लैग आ गया छोटा सा, I think now we are fine, we all fine. हाँ आई थिंक थोड़ा सा एक लैग आ गया था, but we are fine now. ये आपने लिख लिया अगर, तो मैं इस चीज़ को अगले पेज पे ले जा रहा हूँ कि यार अगर energy stored per unit volume निकालना है, ध्यान देना, दिख रहा है ना, लैग तो नहीं आ रहा? ओ अच्छा, अब लैग ठीक हुआ है। तो मैंने कुछ भी पढ़ाया नहीं था, लैग आ गया था तब मैं रुक गया था। आई होप आपने लिख लिया हो मीन वाइल, ठीक है बेटा, ये चीज़ आपने लिख ली, मैंने कुछ भी नहीं पढ़ाया उसके बाद, अभी तो ठीक है, इतना मत रहो। <laughs> तो यहाँ पे अगर यू की ये वैल्यू आ गई है तो हमें क्या निकालना है बेटा, energy density. Energy density क्या चीज़ होती है, energy stored per unit volume. कोई भी चीज़ की डेंसिटी का निकालने का क्या तरीका है कि वो पूरी चीज़ लिखो और वॉल्यूम से डिवाइड कर दो। तो मुझे ये बताना इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से कितना energy density है। बच्चों हम निकाल रहे हैं energy density, ओके। उसकी डेफिनेशन क्या हो गई भाई, इस पूरे रीजन में कितना एनर्जी स्टोर्ड है, capital U divided by volume. इस पूरे रीजन का वॉल्यूम क्या है, एरिया इनटू डिस्टेंस डी, ठीक है। तो हमने ये पूरी जो एनर्जी निकाली है वो यार Q square by two C इस फॉर्म से इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दी है। हमने ये पूरी एनर्जी इस फॉर्म से इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दी है। क्यों? क्योंकि हमें करनी है भाई ना, हमें इस तरह से एक एक्सप्रेशन लाना है जिसमें ए इंटू डी आपस में साथ में आ जाए तो वो क्या होगा, ए इंटू डी वॉल्यूम होता है बेटा, A into D volume part होता है तो वो कैंसिल हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, कर दो इसको। और हम ये क्या निकाल रहे हैं, स्मॉल you ना, ये बच्चा क्या है, स्मॉल you.
स्मॉल you क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि capital U divided by capital volume is small U energy density. ये कंसेप्ट है जो कि आपको छोटा सा कंसेप्ट है बट बड़े काम का है, लिख लेना है। energy density के लिए टोटल एनर्जी मैंने निकाली half epsilon naught E square, A D A D cancel हो गया, तो ये एक फॉर्मूला बन गया यार। ये एक बड़े काम का फॉर्मूला है जिसमें अगर इलेक्ट्रिक फील्ड पता हो किसी रीजन में, नहीं फॉर्मूला क्या कह रहा है, किसी भी रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, सोचना इस चीज को लिखते लिखते, किसी रीजन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड है बच्चा, उस रीजन में energy stored per unit volume, देखना इस रीजन में छोटा सा एक वॉल्यूम लिया मैंने, ये मैंने एक स्मॉल वॉल्यूम लिया dV, D capital V small volume मैंने लिया, ठीक है, तो उसमें कितना एनर्जी डी कैपिटल यू होगा, उसमें कितना एनर्जी स्टोर्ड होगा, energy stored in dV, वो निकालने का क्या तरीका है, वो निकालने का ये तरीका है कि this is equal to small U into dV. और जहां पे भी, यहां देखो ना, यहां पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अपने को पता है, यहाँ कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड हो, वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड वाली भी सिचुएशन हो, कोई भी कैसी भी हो, one by two epsilon naught E square into D V, छोटे वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो छोटे वॉल्यूम की एनर्जी अपने को मिल जाएगी, है ना। Density into volume is the energy. Energy density का फंडा क्या है, ये डिवाइड करोगे वॉल्यूम से तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम मिलेगा सर आपको, और वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो एनर्जी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक जनरल रिजल्ट है, ऑल्दो अपन ने पीपीसी के लिए निकाला है, ऑल्दो अपन capacitor में ही इसको निकालते हैं सबसे पहले, बट ये एक जनरल रिजल्ट है जो कि आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स चैप्टर तक भी काम में आएगा, है ना। आगे आगे के बहुत सारे चैप्टर्स में, जैसे कि आपको हो सकता है कि बीच में ये मैग्नेटिज्म में भी काम आ जाए ना, और हो सकता है बहुत अच्छे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस में भी काम आ जाए, बट, uh, मेनली ये मैग्नेटिज्म में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में एक एप्लीकेशन होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होता है, लाइट वेव है, जैसे कोई भी वेव है, उसकी एनर्जी निकालने के लिए काम में आएगा। इसको लिख लेना, it is true for any configuration, not just PPC, आपका स्फेरिकल सिलेंड्रिकल capacitor उसके लिए भी ट्रू होता है। ये बात समझ में आ गई। इसकी एक एप्लीकेशन करते हैं, इसको छोड़ते हैं वहाँ पे। ये क्वेश्चन है जो कि last question of the day है, तो करे बिना मत जाना। Half epsilon naught E square आपको लगा के एक क्वेश्चन का आंसर करना है। Half epsilon naught E square is the energy per unit volume, है ना। आप एक पॉइंट पे ये सोच रहे होंगे कि ये क्यों निकाल रहे हैं अपन, तो मान लो कि इस तरह का क्वेश्चन आ गया jee main में, ठीक है, jee main लेवल का सवाल है एकदम ये। मान लो इस तरह का एक क्वेश्चन आ गया jee main में, आपको इसको डायरेक्टली अप्लाई करना है। Most of the questions coming from this concept have direct application of the formula itself, ठीक है। चलो ठीक है।
हो गया आंसर तो लिखो यार, लैग क्यों आ रहा है अभी भी? अभी तो कोई लैग नहीं बेटा, अभी कोई भी लैग नहीं है, हो गया था बस। ठीक है, आंसर नहीं आ रहे हैं अभी भी, अब आ रहे हैं आंसर। ओके, तरनजीत दास, भूमि, एकांश, ठीक है, एक, एक बच्चे का नाम क्या, ठंडे पापा, गजब नाम है यार तेरा तो, गजब इमेजिनेशन थे। ठीक है, Vanshika, Rajpriya, most of you have written the right answer, some of you have written B, B but बेचा गलत है, बी गलत उत्तर है यार, D for Delhi is the right answer. कैसे देखना है यार, यहाँ पे बहुत आसान है। The energy density, energy density in the electric field created by a point charge falls off with the distance from the point charge as, तो देखो एक तो बात कर रहा है energy density की, बात ये नहीं कर रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, हालाँकि इलेक्ट्रिक फील्ड के क्यू बाय आर स्क्वायर होता है, लेकिन कई बच्चों ने इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे आर के साथ वेरी कर रहा है, इनवर्स स्क्वायर लॉ लगा दिया है। ठीक है, बात तो हो रही थी energy density की बेटा, तो बी गलत है क्यों, समझ में आ रहा है? अब यहाँ पे इमेजिन करो कि एक पॉइंट चार्ज की वजह से किसी भी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड अगर के क्यू बाय आर स्क्वायर से अपन निकाल सकते हैं, तो उस रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड के इस तरह होने की वजह से, electric field one by R square होने की वजह से क्या बेटा यू की वैल्यू जो कि one by epsilon naught E square होती है, क्या यू की value one by R square के स्क्वायर यानी कि आर फोर के प्रोपोर्शनल नहीं होगी? भाई ये चीज़ पता है तुम्हें, ये चीज़ पता है, ये चीज़ पता है। अब ये एक एक्स्ट्रा चीज़ पढ़ी अपन ने आज, तो ई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होना मतलब आर स्क्वायर के भी स्क्वायर के यानी कि are to power four के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होना, इस तरह का एक क्वेश्चन आता है यार। ठीक है, तो ये कंसेप्ट हुआ जिसका ये फॉर्मूला है एक तरह से, है ना, ये ब-, ये बच्चा आपका फॉर्मूला है और इसकी एप्लीकेशन एक बेसिक एप्लीकेशन ही है ये क्वेश्चन तो, बट और एप्लीकेशन अपन करेंगे। जैसे और एप्लीकेशन क्या हो सकती है कि ये रीजन में जब ई की वैल्यू अपने को पता है तो कितनी एनर्जी निकालेंगे हम, हम बोलेंगे small U into volume. Small U की वैल्यू क्या है भाई, उस पॉइंट पे जो भी ई की वैल्यू है ना उस तरह से, इस तरह की बहुत सारे एप्लीकेशंस होती है, बिल्कुल अपन करेंगे भी अपने प्रैक्टिस सेशंस में वगैरह में। तो यार आप लोग को मेक श्योर करें इस चैनल पे सब्सक्राइब्ड है, नोटिफिकेशन बेल दबा रखी है और डेढ़ से तीन के अपने लेक्चर्स में आप लोग रेगुलरली आ रहे हैं। बिल्कुल आपके केमिस्ट्री के लेक्चर का टाइम हो गया, आप जा सकते हैं। मैथ्स और सब कुछ सारी चीज़ें इलेवन ट्वेल्थ सब कुछ फॉलो कर रहे हैं। मेक श्योर आप लोग को Unacademy JEE टेलीग्राम चैनल मिल चुका है, आप लोग Unacademy dot com slash jayant nagda पे फॉलोड अप हैं, है ना, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पे या फिर Unacademy dot com slash Jayant Nagda पे फॉलोड अप रहने से आपको बहुत सारी स्पेशल क्लासेस में आने का मौका मिलेगा। Those are free classes as well, ठीक है। उसके अलावा अपन इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, सब जगह पे at the rate jayant nagda से मौजूद हैं। आप लोग भी वहाँ पे अपनी प्रेजेंस बनाओ, just to know each other, just to be in touch, है ना। जैसे हम, मेरे सारे पोस्ट अकेडमिक नेचर के ही होते हैं, जैसे ट्विटर पे भी ट्वीट कर रहे हैं, फेसबुक पे भी, इंस्टा पे भी कभी कुछ डाल रहे हैं, तो वो चीज़ क्या है, वो एनटीए की कोई इन्फॉर्मेशन, उस तरह की चीज़ें होती है। आप टच में रहेंगे, आप ही लोग को, अ, कंपटीशन से रिलेटेड गाइडेंस मिलती रहेगी। कई बार हम इंस्टा पे लाइव आते हैं, आज शाम को मैं सोच रहा हूँ आऊँगा, इंस्टा लाइव आएंगे तो अपन इस तरह की बातचीत करेंगे, मोटिवेशन स्ट्रैटेजी की बातचीत करेंगे, जैसे सक्सेस मंत्रा में करते हैं, ठीक है बेटा। वो एक आइडिया है। और उसके अलावा बहुत सारी प्रैक्टिस हम ऐसी करते हैं बच्चों, है ना। अपनी लाइव क्लास एनवायरनमेंट को चेकआउट करें, Unacademy डॉट कॉम या Unacademy की लर्निंग ऐप पे मेरी प्रोफाइल jayant nagda से आपको मिल जाएगी। उस पर देखो बहुत सारी अपने क्लासेस करी हुई, लाइव क्लास एनवायरनमेंट इस तरह होता है कि पोल बाउंड प्रैक्टिस होनी चाहिए, कि पोल में आंसर करना है, बातचीत भी बहुत सारी होती है, इंटरेक्शन भी बहुत सारी होती है, बट वो प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है। जैसे प्रैक्टिस आप jee main में एक्चुअल में करने वाले हो, jee main का एग्जाम आपका स्क्रीन पे होगा, ठीक है, टाइम लिमिट के अंदर होगा, तो वैसी प्रैक्टिस करके आप डे बाय डे बेटर बन जाओगे। डोंट एक्सपेक्ट कि आप एक ही दिन में, आप अगर सोच रहे हो कि नहीं यार मैं पढ़ लेता हूँ अभी तो लेक्चर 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 और एकदम वहां जाके मचा दूंगा, आप एक्चुअली रियलिटी से बहुत दूर हैं, ठीक है। रियलिटी क्या है कि रोज़ इस तरह की प्रैक्टिस करनी होती है बेटा, रोज़ इस तरह से अपने मार्क्स को देख देख के थोड़ा थोड़ा इंप्रूवमेंट होता है, एकदम ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट होता है, और इस तरह से करने से ही रिजल्ट आता है। देखो अपने एक बच्चा रातिन जो कि इसी चैनल पे दो महीने पढ़ा, Unacademy JEE आप ही लोगों की तरह वो पढ़ा, उसके बाद वो सब्सक्रिप्शन पे आ गया। इस तरह की प्रैक्टिस बहुत सारे मटेरियल को करने के बाद और इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स से गाइडेंस लेने के बाद हंड्रेड परसेंटाइल ओवरऑल इंडिया ले आया। सोचो तो hundred percentile in each and every subject, ऐसे बच्चे भी अपने ना, और इस तरह के बहुत सारे, क्योंकि अपने एजुकेटर्स हैं, बहुत सारे बैचेस हैं, आपको भी अगर बेस्ट बनना है तो उनसे पढ़िए ना। आप लोग को, आ, यहाँ पे top authors D C Pandey sir, M S Chauhan sir, N Awasthi sir, इनके नाम सुने आपने I am sure, है ना, वो, वो लाइव पढ़ाते हैं यहाँ पे। कोटा के बंसल, न्यूक्लियस, वाइब्रेंट के बैचेस यहाँ पे चलते हैं, जो आप कोटा में जाकर भी शायद एक ही, एक ही कोचिंग से पढ़ सकते थे। कोटा में जाते, वहाँ हॉस्टल का आने जाने का इतना सारा, अ, you know अलग से आपको पैसा देना पड़ता। बट बच्चों यहाँ पे अगर आप एक ही जगह पे तीनों तीन बैचेस में क्या चल रहा है, उसके अलावा हर बैच में क्या चल रहा है, हर jee लाइव डेली के बैच में कोर्स में क्या चला है, ये सब अगर पा सकते हो तो I think it is totally worth it कि आप लोग को Unacademy learning app, Unacademy dot com in fact दोनों विजिट करना चाहिए। फोन पे कर रहे हो तो Unacademy की लर्निंग ऐप डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो। IIT JEE NEET दोनों कैटेगरी के बच्चे अपनी Unacademy JEE पे जाके सर्च कर लेना मेरी प्रोफाइल jayant nagda, और सारी स्पेशल क्लासेस फ्री है, उनको जयंत कोड से अनलॉक कर लेना, जयंत या जयंत लाइव कोड से अनलॉक कर लेना। मेक श्योर आप ये करें। यही कोड आपको डिस्काउंट भी देता है, जो भी आपके बहुत सारे प्लान्स हैं उन पर डिस्काउंट भी देता है। उनकी मैं बात कर लेता हूँ इस पॉइंट पे। यहाँ पे अगर आप लोगों को एक सारी की सारी access to all the educators चाहिए, अगर आपको सारी क्लासेस लाइव या रिकॉर्डिंग सब कुछ चाहिए, सारा मटेरियल चाहिए, सारी की सारी टेस्ट सीरीज चाहिए, सब कुछ बच्चों एक ही सब्सक्रिप्शन में है। ऐसा नहीं कि आपको हर चीज़ के लिए अलग पैसा देना पड़ेगा, नहीं। रुपीज़ सेवेंटी पर डे आप देते हैं, ट्वेंटी वन हंड्रेड पर मंथ आप देते हैं, आपको सब कुछ अनलॉक हो जाता है totally totally for you to play around, है ना। जितना आपको पढ़ना है, जितना आपको, जैसे तीन साल तक ऑलरेडी चल चुके हैं बैचेस, तो यार बहुत सारे, मेरा इनफैक्ट बहुत सारे कोर्सेज का कलेक्शन, स्पेशल क्लासेस का कलेक्शन आपको मिल जाएगा tinyurl dot com slash Jayant one six one पे। मैंने अपने सारे ही टॉपिक वाइज कोर्सेज को, इनफैक्ट दो दो तीन तीन कोर्सेज, क्योंकि तीन साल हो गए, सभी उसी लिंक पे रख दिया। कोई बच्चा देखना चाहे तो देखे जरूर tinyurl dot com slash Jayant one six one पे, ठीक है। और यस, बिल्कुल ये सारी चीज़ें आपको ये मिल रही है। अगर आपको एक ही साल प्रिपेयर करना है, कुछ बच्चे जैसे बारहवीं कर चुके हैं, आप ड्रॉप ले रहे हैं, उनको एक साथ ही मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग ट्वेल्व मंथ प्लान ले सकते हैं। जो बच्चे बिल्कुल शुरुआत कर रहे हैं, चाहे वो बारहवीं में, लेकिन उनके दो अटैम्प्ट बाकी हैं, ठीक है, तो उनको ले लेना चाहिए टू ईयर प्लान या डेढ़ साल का प्लान, अपने हिसाब से जो भी प्लान आपको सूट करता है ले लें। और जयंत कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट भी लें, है ना। इस कोड की अहमियत ये है कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। ये कोड यूज़ करके आप आ रहे हो, उसका मतलब है कि आप मेरी गाइडेंस में रहना चाहते हो, रहते हो। और यस, इस तरह से हमको भी पता चलता है कि बच्चा अपने माध्यम से आ रहा है, मतलब कि वो अपने को जानता है और अच्छे से you know अपने बैचेस में बहुत सारे बैचेस होते हैं, बहुत सारे इस तरह के कोर्सेज भी होते हैं बच्चों जो कि लास्ट मोमेंट पे आपको प्रैक्टिस करवाते हैं। तो वो three year six three year six month के जो प्लान्स हैं वो एकदम क्रैश कोर्सेज जिसको करने हैं उस हिसाब से। बाकी फुल फ्लेजेड कोर्सेज करने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा और उसी से आपकी डेवलपमेंट होगी। अच्छा, एक आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है जिसमें आपको एक पर्सनल कोच मिलता है। पर्सनल कोच क्या चीज़ है बच्चों, वो आपको प्लानर बना देगा, वो आपको गाइड करेगा, मोटिवेट भी करेगा, टाइम टू टाइम आपको बताएगा कौन सा बैच आपके लिए सही है। क्योंकि आप लोग का एक अलग बैकग्राउंड होगा, आपका हो सकता है थोड़ा बहुत JEE का एक्सपीरियंस हो, हो सकता है बिल्कुल ही ना हो, या ज़्यादा बैकलॉग बचा हो, जो भी है वो पर्सनल गाइड आपको ट्रेन करेगा, हर एक पॉइंट पे बताएगा कैसे क्या देखना है और कौन सा मटेरियल लगाना है, कौन सा नहीं लगाना है। I think this is a very good facility for those who can go for iconic subscription, should go for it. आपके पेरेंट्स को भी कई बार क्वेरीज होती हैं JEE और नीट से रिलेटेड, तो वो उनसे पूछ सकते हैं। ये बेसिकली वो काउंसलर है जो कि आप एजुकेशन में जैसे ऑफलाइन में अपन जाते थे ना और बातचीत करते थे, बट कई बार वो जो बातचीत कर रहे हैं वो बहुत कम एक्सपीरियंस वाले होते थे। ये होते हैं बढ़िया दस पंद्रह साल के एक्सपीरियंस वाले काउंसलर्स जो IIT JEE और नीट अपने अपने हिसाब से बच्चों को गाइड करते आ रहे हैं इतने सालों से। तो यस, ये भी आप जयंत कोड से, जयंत लाइव कोड से लें। अपना इमर्ज थ्री डॉट ओ बैच चल रहा है कल से, जैसे मैंने बीच में बोला, इमर्ज थ्री डॉट ओ बारह मई से चालू हो रहा है। हम लोग essential mathematical tools of physics एक कोर्स है जो कि इलेवंथ वालों के लिए बहुत बेसिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चालू कर रहे हैं। कोई बच्चा ट्वेल्थ ड्रॉपर में है तो वो भी देख सकता है। ड्रॉपर वाले बच्चे भी अपने इन बैचेस को देख के ही प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चा, है ना। जो भी बच्चे जानना चाहते हैं इसके बारे में, will be doing an insta live बच्चों आज शाम को, है ना।
रोहन, सुशांत, ना मैं आपकी क्वेरी देख रहा हूँ। अपन आज एक इंस्टाग्राम पे लाइव सेशन करेंगे, उस पर आप पूछ लेना ये सारी क्वेरीज, मैं आंसर करूँगा, ठीक है। And make your, uh, make your juniors know about this. Description में इलेवंथ क्लास का एक कोर्स ऐसे लिंक पड़ा हुआ है, अपने जूनियर्स को बता देना। क्लास इलेवंथ के जो भी बच्चे आपके जूनियर्स हो, आपके सिबलिंग्स हो सकते हैं, भाई बहन हो सकते हैं छोटे, या आपकी जिम्मेदारी दायित्व है कि आप उनको बता दें, वरना होगा क्या, वो भी लेट फाइंड करेंगे, फिर उनको दुख होगा कि मैंने इतना लेट फाइंड किया, मेरे को कोई पहले बता देता। आप अगर शुरू में बता देंगे तो उनको भी, बच्चों को अच्छा लगेगा, यार मेरा ध्यान रखा मेरे सीनियर ने, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में ही लिंक है Unacademy Combat का भी। संडे को होता है स्कॉलरशिप टेस्ट है, और उसके अलावा टी ट्वेंटी टेस्ट एक और आ गया जो कि टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज की तरह है, मतलब आप लोग I P L miss कर रहे हो तो वहाँ पे बहुत सारे अमेजन वाउचर्स आप ले सकते हैं, जीत सकते हैं। ये दोनों टेस्ट फ्री है, ये दोनों टेस्ट फ्री हैं, बट इनके लिए एनरोल पहले से करना पड़ेगा ताकि आप एलिजिबल हो, क्योंकि एकदम ग्यारह बजे जाओगे अगर संडे को तो हो सकता है ऑलरेडी फिल्ड अप हो, आप उससे पहले ही एनरोल कर लो। एनरोलमेंट फ्री है with this code, Jayant code से एनरोल कर लो, और फिर ग्यारह बजे लाइव देना है संडे को। बहुत अच्छा टेस्ट है ये, इसको देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है बच्चों। और यार ये एक ऑफर था जो कि थोड़ा सा चेंज हो गया है अभी, एक साल पे पहले तीन महीने मिल रहा था, अभी दो महीने मिल रहा है, but still a very good deal. दो साल के, अ, उस पर तीन महीने मिल रहा है। हुआ यह है कि भाई मई जून जुलाई तीन महीने जो जुलाई में होता है यूजुअली एडवांस, वो तीन एक्स्ट्रा फ्री मंथ मिल रहे हैं। आपका जो इलेवेंथ क्लास का दोस्त है वो अगर आपको twenty four plus three month, क्योंकि बाद में तीन महीने क्रैश कोर्स के लिए एक्स्ट्रा लेगा तो फालतू में और ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, उससे अच्छा ये एक अच्छा प्लान है, है ना। You might think कि अभी तो तीन महीने बाद की कौन सोचे, बारह महीने बाद, तीन महीने बाद की, दो महीने की कौन सोचे। जब वो दो महीने एक्स्ट्रा मिलता है लास्ट के प्रिपरेशन के फेज़ में, आई थिंक बहुत मैटर करता है। आप सोचिए अपने प्रिपरेशन के क्रूशियल मोस्ट टाइम पे लास्ट के दो तीन महीनों में अगर सब्सक्रिप्शन रहेगा तो कितनी गाइडेंस मिलेगी, कितने सारे एजुकेटर्स की। It's a very important thing. Alright, तो मेक श्योर बच्चों आप इस चैनल पे सब्सक्राइब्ड है, बेल आइकन भी दबा दिया है, ठीक है। कई बच्चों ने ये भूल गए हैं तो ये भी दबा दें, और या लाइक और शेयर करें तो हैशटैग jee लाइव डेली ज़रूर यूज़ करें। जब भी आप शेयर करें, यहाँ पे एक शेयर बटन है तो दबा दो, ठीक है। और दस सेकेंड लगेंगे, हैशटैग jee लाइव डेली लिखना है। At the rate jayant nagda Instagram पे कर रहे हो, टेलीग्राम पे कर रहे हो, Facebook, WhatsApp, wherever, you should tag me, I will definitely get in touch with you. For more interaction let's do an Insta live tonight, today evening नौ दस बजे के आसपास।